पार्ट नंबर थ्री में बहुत कुछ पढ़ना है। और ये मान लीजिए टॉपिक जो है दो एक पार्ट और बा, बाकी है इसके बाद और हमारा टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अभी तक जो हमने पढ़ाया उसको एक बार आप पढ़ लीजिए, क्योंकि ये सीक्वेंस जो है पूरा पूरा फॉलो करिए। पूरा फॉलो करेंगे तो बेनिफिट मिल पाएगा, नहीं तो फिर क्या है अधूरा ज्ञान जो है वो बेकार होता है। अधूरे ज्ञान से क्या है, ये मान लीजिए कि आपने देखिए एक चैप्टर पढ़ लिया या एक वीडियो देख लिया, उससे उतना बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा। तो कोशिश करें, क्या करिए आप पूरी सीरीज़ को फॉलो करिए। उसमें हम लोग क्वेश्चंस भी करा रहे हैं, साथ साथ क्या है आप ये मान लीजिए कि थ्योरी भी पढ़ा रहे हैं, ताकि क्या है थ्योरी के बेसिस पे क्वेश्चन बन सकते हैं, उन्हीं की अप्रोच वाले क्वेश्चन नीट में या jee में कैसे आ सकते हैं, वो सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस। तो कोशिश करिए पूरा पूरा फॉलो करें, तरीके से फॉलो करें, तब जाके बेनिफिट बनने वाला है या फ़ायदा होने वाला है। क्योंकि क्या है अधूरी चीज़ें जो होती हैं वो सफल नहीं हो सकते उसमें आप, ठीक है, पूरा पूरा फॉलो करना पड़ेगा। आइए आज क्या पढ़ने वाले हैं आज समझते हैं। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा है हल्का सा ब्रीफ कर देता हूँ मैं आपको। हमने पढ़ा है, देखिए हमने पहले बेसिक बात की थी कि हमारा करंट होता क्या है, उसकी डेफिनेशन, परिभाषा, और करंट कैसे चलता है, क्या कंडीशंस है उसकी बात की थी, क्या रिलेशन है उसकी बात की थी। फिर हमने ओम्स के नियम की बात की थी, फिर प्रतिरोध होने के बाद प्रतिरोध की बात की थी फर्स्ट सेशन में। फिर सेकंड सेशन में बात की थी प्रतिरोध के जो कंडीशंस होती हैं, जैसे संयोजन होते हैं उनकी बात की थी, बैटरी के संयोजन जो होते हैं उसकी बात की थी, वहाँ तक हमने कंप्लीट किया था। तो कॉम्बिनेशन वाला पार्ट जो था वो पार्ट नंबर टू में था। इसमें क्या पढ़ने वाले हैं, तो आज हम पढ़ने वाले हैं किरचॉफ के नियम को, किरचॉफ लॉ, पावर, हीट, वो सब के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और ये मान के चलिए बहुत कंडीशन पार्ट है, ठीक है। आइए अब शुरुआत करने वाले हैं हम लोग, आइए समझते हैं, ठीक है। चलिए तो अब हम पढ़ने वाले हैं इसके बाद आज किरचॉफ के बारे में पढ़ेंगे और किरचॉफ लॉ को समझेंगे, और उसके बाद हम पढ़ेंगे पावर, शक्ति क्या होती है उसके बारे में समझेंगे, ठीक है। चलिए शुरुआत किया जाए, आइए। अब देखिए किरचॉफ लॉ जो है, किरचॉफ के जो नियम है भैया बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके बिना कहीं ना कहीं बहुत सारे क्वेश्चन आप गलत कर देंगे, ठीक है। तो किरचॉफ्स लॉ, ठीक है ना, किरचॉफ्स लॉ क्या होता है या क्या बोलते हैं लॉ, उनको हम समझेंगे। देखिए किरचॉफ एक बहुत इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट रहे हैं इस पूरे हमारे चैप्टर के अंदर, और इन्होंने जो है बहुत सारी चीज़ें ऐसी बोली हैं जो कि बहुत जनरलाइज्ड हैं, ठीक है। क्या क्या चीज़ें बोली हैं उनको हम समझेंगे। इसमें इन्होंने दो नियम के बारे में बात करेंगे। तो हम बात करने वाले हैं किरचॉफ का पहला नियम, या उसे बोलते हैं K C L, Kirchhoff current law, और दूसरा होता है किरचॉफ वोल्टेज लॉ या के वी एल, ठीक है। तो ये हमारे आज दो नियम हम पढ़ने वाले हैं। आइए शुरुआत करते हैं। पहले पढ़ने वाले हैं किरचॉफ करंट लॉ, ठीक है ना। तो पहला नियम जो है आपका किरचॉफ करंट लॉ है। अगर आपने इसको पढ़ा हुआ हो तो भी अच्छी बात है, बाकी है बहुत सिंपल, किरचॉफ्स करंट लॉ, ठीक है। करंट लॉ बोलते हैं इसको, हिंदी में बोलते हैं इसको किरचॉफ का धारा का नियम, या इसको बोलते हैं किरचॉफ करंट लॉ, या इसे बोलते हैं के सी एल। के मतलब किरचॉफ, सी मतलब करंट और एल मतलब लॉ। और इसको बोलते हैं, एक और नाम है, इसको बोलते हैं लूप लॉ, लूप का नियम भी कहते हैं, लूप लॉ। ये सारी चीज़ें इसके नाम है भैया, नाम पहले पता होने चाहिए आपको। बिना नाम पता हुए कोई फ़ायदा नहीं होगा, इसके नाम बहुत क्लियरली पता होने चाहिए। आइए, किरचॉफ ने पहली जो बात कही वो बहुत शानदार बात है, अगर आप समझ जाएंगे है तो बहुत आसान, और ये चीज़ें आपने पहले भी देखी हुई हैं या फिर अगर इलेवेंथ पढ़ी होगी तो वहाँ भी देखी होगी। किरचॉफ ने एक बात कही यार कि करंट जो फ्लो होता है वो किसके आधार पर होता है। आप सोचिए एक बार, सोचिए करंट कैसे फ्लो होता है। तो करंट का जो फ्लो है, करंट का जो बहाव है, करंट का जो प्रवाह है वो किसके आधार पर होता है। तो अगर आप ध्यान देंगे तो उसका आधार क्या है, आवेश का आधार है, ठीक है, चार्ज का फ्लो है, ठीक है। किरचॉफ का जो नियम है उसका फ्लो किससे होता है, चार्ज के बेसिस पर। जैसे मान लीजिए मेरे पास क्या एक तार है जिसमें करंट आपका I one बह रहा है, फिर एक और तार है जिसमें करंट आपका आई टू बह रहा है, फिर एक और तार है इसमें करंट हमारा I three बह रहा है। किरचॉफ ने एक बात कही कि यार धारा जो आ रही है वो किसके आधार पर आ रही है, वो आवेश के आधार पर आ रही है, चार्ज के आधार पर आ रही है कि चार्ज कितना फ्लो हो रहा है। इन्होंने एक सिंपल सी बात कही कि यार जो चार्ज फ्लो हो रहा है आपका, जो आवेश यहाँ प्रवाह कर रहा है, वो आवेश जितना आएगा उसी के आधार धारा बहेगी, ठीक है। अब आप यहाँ ढंग से देखें तो हमारा क्या है, सॉरी इसको लूप लॉ नहीं बोलते हैं, एक सेकंड यहाँ पे हमने बोला इसको बोलते हैं जंक्शन लॉ, ठीक है, इसको चेंज कर लीजिए, जंक्शन लॉ बोलते हैं इसको, संधि का नियम भी कहते हैं, junction law. Loop law actually अगला वाला है ना, लूप लॉ अगला वाला है, बिल्कुल, इसे बोलते हैं जंक्शन लॉ, संधि का नियम, ठीक है। आइए तो यहाँ पे देखिए धारा जो आने वाली है वो I one है, जाने वाली है वो आई टू और I three है। अब एक बात आप जानते हैं, जितनी धारा आएगी उतनी धारा जाएगी, ये समझ डेवलप हो चुकी है आप में इसलिए। बट किरचॉफ ने इसको ऐसा बोला कि भैया धारा जो आ रही है और जा रही है वो बात तो सही है आपकी, बट कहीं ना कहीं जो आवेशों का प्रवाह है उससे धारा उत्पन्न हो रही है, जो आवेशों से का प्रवाह है उससे धारा उत्पन्न हो रही है, बिल्कुल ठीक है ना। तो आवेशों का जो प्रवाह है उससे धारा हमारी प्रवाह होती है। तो उन्होंने कहा कि यार जो भी नियम मैं लिख रहा हूँ, पहला नियम, वो किसका आधार क्या है, वो है आवेश संरक्षण के आधारित है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आधार है आपका, आवेश का संरक्षण, ठीक है। यहाँ का आधार जो है अगर आप देखें वो क्या है, आवेश संरक्षण। तो उन्होंने ये बोला कि हमारा आवेश संरक्षित रहेगा क्योंकि आवेश एक फिजिकल क्वांटिटी है, एक भौतिक राशि है। आवेश जो है आएगा जितना उतना ही तो जाएगा यार, समझो इस बात को, जितना आवेश आएगा उतना ही जाएगा। तो आवेश क्या है हमारा, एक फिजिकल क्वांटिटी है, ठीक है, बिल्कुल। तो यहाँ देखा जाए तो आपका जो आने वाला आवेश है, करंट है, और जाने वाला जो करंट है वो इसलिए सिमिलर है, इसलिए इक्वल है क्योंकि हमारा क्या है, आवेश का फ्लो, चार्ज का फ्लो, that is constant, ठीक है। मान लीजिए यहाँ से एक कूलम आ रहा है, आधा यहाँ गया तो बचा हुआ आधा यहाँ जाना पड़ेगा, that's why.
इसीलिए देखिए आप अगर देखें यहाँ पे तो दूसरा पर्सपेक्टिव जो है वो इसको हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है, इनसाइड करंट, इन करंट और आउट करंट क्या होगा, वो हमारा इक्वल होगा। आई इन और आई आउट क्या होगा आपका, वो इक्वल होगा। देख लीजिए क्वेश्चन प्रैक्टिस कब कराएँ, तो क्वेश्चन प्रैक्टिस होंगे, आपने अगर सीरीज को देखा हो तो पहले हम थ्योरी पढ़ते हैं और फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं, तो सीधा क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर सकते हम, पहले थ्योरी तो पढ़ लो, थ्योरी पढ़ लोगे तभी तो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओगे, फिर क्वेश्चन आपसे होंगे नहीं तब आपको दिक्कत आएगी। तो इसलिए पहले थ्योरी पढ़िए, फोकस होकर थ्योरी पढ़िए, ठीक है। कमेंट्स ज़रूरी ज़्यादा है कि आप पहले फोकस करिए तब जाके आप समझ पाएंगे इस चीज़ को। तो यहाँ से इनवर्ड करंट, जो करंट आपका आ रहा है संधि की ओर और जो जा रहा है संधि से दूर, वो दोनों क्या होंगे हमारे, बराबर होंगे। आप बोले सर क्यों बराबर होंगे, क्योंकि हमारा क्या है, आवेश संरक्षण है, इसीलिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम अगर लिखें इसको तो आई इन मतलब इनसाइड, इनवर्ड करंट, और आई आउट मतलब क्या है, आउटवर्ड करंट। तो आई इन और आई आउट क्या होगा हमारा, इस तरह से बराबर होगा, ठीक है। तो हम अगर इसको देख के बताएं तो यहाँ क्या होगा, I one is equals to क्या होगा, I two plus I three. और ऐसा हमेशा ही होता है बेटा, समझो इस बात को, क्योंकि अगर आप देखें तो पाइप लगा दो पानी का, मान लीजिए पाइप यहाँ से लगा हुआ है पानी का, दो पाइप निकाल दिए मैंने, ठीक है। अगर यहाँ दस लीटर पर सेकंड आ रहा है, यहाँ दो जा रहा है, तो बचा हुआ आठ यहाँ जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है, इसका आधार जो है वही है द्रव्यमान संरक्षण, mass conservation. If you understand that, तो हमने पहले पाइप वाले केस में जितना मास आएगा उतना मास जाएगा, जितना मास हमारा आ रहा है, जितना पानी का फ्लो आ रहा है उतना बहना पड़ेगा। और ये चीज़ हम यूज़ भी करते हैं अलग अलग कंडीशंस में, ठीक है। सेम एज यहाँ भी वही हो रहा है, जितना चार्ज आएगा उतना ही जाएगा, ठीक है। पानी वाले केस में देखा होगा, जैसे ही आप पानी के पाइप को पतला कर दोगे उतना ही क्या उसका वेलोसिटी बढ़ जाती है, दूर पानी जाता है। एक्चुअली हम लोग यूज़ करते हैं, कार धोना है मान लो आपको, बाइक धोनी है, तो आप पानी के पाइप को ऐसे करेंगे, प्रेशर से पानी आता है, उसका मतलब यही है। जैसे ही आप क्या करोगे, एरिया कम कर दोगे, पाइप से पानी तेज़ निकलेगा, क्योंकि अब एरिया कम हो गया, मास तो उतना निकलना ही है। इसको फोकस करिए। तो कोशिश ये देखिए आप, ये है Kirchhoff current law, I one is equals to कहीं ना कहीं I two plus I three. देखो बहुत सिंपल सी बात है, इनवर्ड करंट, जितना धारा आएगा उतना धारा जाएगा, उसके आधार पर ये कंडीशन होती है। तो देखिए इसका आधार क्या है, पहली बात तो आवेश संरक्षण, और I in is equals to I out. इसको एक और चीज लिखते हैं, संधा, संधि पर जो आने वाला कुल आवेश होगा वो जीरो होगा, मतलब हमारे जंक्शन पर नेट करंट की वैल्यू क्या होगी, जीरो। सभी करंट मिलकर जब आएंगे हमारे जंक्शन पर, उनकी वैल्यू कितनी होगी, जीरो। इसी के आधार पर हम इसको लिखते हैं। बात देखिए बहुत सिंपल सी बात है, I hope you understand that. आगे बढ़ते हैं। दूसरा जो नियम है आपका एक्चुअली उसे बोलते हैं K V L, Kirchhoff voltage law. तो के सी एल ये इसका कंजर्वेशन चार्ज है। के वी एल का जो है उसे बोलते हैं हम लोग actually it is based on हमारा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो नेक्स्ट लिख लीजिए, नेक्स्ट लिखते हैं इसको, वो हो जाएगा हमारा किरचॉफ वोल्टेज लॉ, ठीक है, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ।
इसे बोलते हैं केवीएल और इसको हम लिखते हैं एक्चुअली लूप लॉ, ये लूप का नियम, ठीक है, लूप लॉ, लूप लॉ कहते हैं, लूप का नियम बोलते हैं। अभी किरचॉफ वोल्टेज लॉ, लूप का नियम, लूप लॉ, ये सारे जो नियम हैं आपके, ये बहुत ही आसान नियम है, बट किरचॉफ का ये दूसरा नियम जो है थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें समय बहुत लगता है सॉल्व करने में। नीट और jee mains में टाइम इतना नहीं है हमारे पास कि हम लोग इसको लगा सकें, बट मैं फिर भी आपको हल्का सा बताऊंगा। कोशिश रहती है हम इसको अवॉइड करें क्योंकि सवाल में समय बहुत लगता है इसमें, और नीट के सवालों में टाइम पता ही है आपको, अगर आप धीरे चल रहे हैं आराम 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 से तो पेपर पूरा कर ही नहीं पाएंगे। इसलिए बहुत तेज़ सोचना पड़ता है, बहुत स्पीड सोचना पड़ता है, सही सोचना पड़ता है, नहीं तो फिर क्या होगा, पेपर आपका पूरा हो ही नहीं पाएगा। तो जब भी हम क्वेश्चन करते हैं तो किरचॉफ का ये दूसरा नियम जो है वो तब लगाएंगे जब ज़रूरी पड़ जाए, या ज़रूरत फंसी रही है तब लगाएंगे, नहीं तो टाइम बहुत ले लेगा। कैसे लेगा भी मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, वो समझ में आएगा। किरचॉफ का वोल्टेज का नियम जो है वो क्या है, पहले वो समझते हैं। किरचॉफ ने दूसरी बात जो कही यार वो वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग थी। उन्होंने कहा कोई भी सर्किट है, उस सर्किट में आप अगर देखें तो एक क्लोज लूप का फॉर्मेशन होता है। कोई भी सर्किट, जैसे मान लो घरों का सर्किट की बात करते हैं, जिस घर में आप रहते हैं, जिस रूम में आप रहते हैं, वहाँ पे जो आपका रूम का कनेक्शन होगा वो एक क्लोज लूप में होगा हमेशा। क्लोज लूप मतलब क्या है, एक बंद परिपथ हो जाएगा, ठीक है। जो भी जैसे मान लीजिए मेरी लाइट जल रही है तो लाइट से लेके स्विच तक का जो कनेक्शन होगा एक क्लोज लूप फॉर्म करता है, ठीक है। जैसे कि मैं एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए एक प्रतिरोध दे रखा है आपको यहाँ पे, और यहाँ पे क्या है हमारे पास, ये देखिए बैटरी लगा रखी है और ये स्विच लगा रखा है। ये बैटरी वी है, ये धारा आर है, प्रतिरोध आर है, इस प्रकार। मान लीजिए स्विच को आपने ऑन कर दिया, स्विच को ऑन करोगे तो करंट का फ्लो होना शुरू हो जाएगा। स्विच को ऑन किया, करंट फ्लो फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, करंट फ्लो होना स्टार्ट हो गया, करंट यहाँ पे आई आ गया। तो किरचॉफ ने एक सिंपल सी बात कही कि उन्होंने कहा कि यार अगर मान लीजिए कोई क्लोज लूप सर्किट है, तो अगर मान लीजिए यहाँ का विभव मैंने, पोटेंशियल मैंने वी ए माना है, ठीक है, अगर मैं घूम फिर के यहाँ वापस से आ गया तो पोटेंशियल कितना मिलना चाहिए, सेम मिलना चाहिए, ठीक है। मान लीजिए मैंने यहाँ ज़ीरो माना है, मैं घूम करके वापस सब जगह से घूम करके यहीं आ गया तो विभव कितना मिलना चाहिए, सेम मिलना चाहिए। विभवांतर कितना मिलना चाहिए, ज़ीरो मिलना चाहिए। अल्टीमेटली इन्होंने एक सिंपल सी बात कही, सिंपल सी बात ये कही कि लूप के along, along a loop the potential difference about a point is always zero. किसी एक बिंदु के सापेक्ष घूम करके लूप के अबाउट आओगे तो हमेशा विभवांतर शून्य मिलेगा। आप बोले क्यों मिलेगा शून्य, कारण क्या है इसका? भैया कारण बहुत सिंपल सा है, विभवांतर शून्य है तो स्थितिक ऊर्जा का परिवर्तन भी क्या होगा, पोटेंशियल एनर्जी का चेंज वो भी जीरो होगा। देखिए हल्का सा प्रूफ करता हूं मैं, डेल्टा वी जीरो है तो डेल्टा यू भी जीरो होगा, अगर आप समझ पाए इस बात को तो।
Delta V zero, delta U zero. Delta U zero तब होता है जब एनर्जी के अंदर कोई वेरिएशन नहीं आता है, मतलब प्रारंभिक ऊर्जा और अंतिम ऊर्जा क्या होगी, समान होगी, सेम होगी, इक्वल होगी, बदलाव नहीं होगा, और इसे बोलते हैं एनर्जी कंजर्वेशन। तो आधार जो है इस पूरे लॉ का, अगर आप समझें तो लॉ का आधार है वो है आपका कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का संरक्षण। ठीक है, ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है ये, ये पहला पॉइंट है। ये सवाल ऐसा आप पूछ सकता है आपसे कि what is the basis of the Kirchhoff second law या किरचॉफ वोल्टेज लॉ। बेसिस क्या है आपका, एनर्जी कंजर्वेशन। अब ये बेसिस क्लियर होने के बाद आप जाएंगे दूसरे प्रोस्पेक्टिव पे। ठीक है सर, ऐसा मान लेते हैं ऐसा है, तो करेंगे कैसे इसको, सिंप्लीफाई कैसे करें। तो सिंप्लीफाई करने के लिए लूप के अलॉन्ग चलो। ठीक है, तो सिंप्लीफाई करने के लिए अगर जाओगे आप तो about law, about loop potential difference is always zero. ठीक है, अलोंग लूप, ठीक है, अलोंग अ लूप है ना, potential difference about a point is zero. Potential difference, ठीक है, about a point, about any point is zero. ठीक है, एनी पॉइंट इज जीरो। किसी भी अगर आप उसके अबाउट जाएंगे, अलोंग लूप, लूप के अलोंग चलेंगे, किसी भी पॉइंट के अबाउट पोटेंशियल डिफरेंस क्या होगा, जीरो होगा। जीरो क्यों होगा? क्योंकि हमारा एनर्जी कंजर्व है, संरक्षण ऊर्जा का है, जीरो होना पड़ेगा, मजबूरी है, जरूरी है ऐसा। ठीक है सर, इसका काम क्या आता है? जिसका काम ये आता है कभी भी करंट निकालना पड़े तो आप यहाँ से निकाल सकते हो। जितने लेंदी क्वेश्चन बनते हैं आईआईटी एडवांस वगैरह में, वहाँ पे इसको बहुत यूज़ किया जाता है, क्योंकि किरचॉफ की सेकंड इक्वेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है, बट वो लेंदी है, समय लेता है, टाइम लेता है, जो कि नीट वगैरह में हम कम अलाउ करते हैं। नहीं तो क्या आप टाइम बहुत वेस्ट कर लोगे, और टाइम ही वहाँ पे गेम है, टाइम ही वहाँ पे सिलेक्शन है। टाइम अगर बचा लिया सब कुछ हो गया, टाइम नहीं बचा पाए तो आप कहीं ना कहीं धीरे पड़ जाएंगे, स्लो पड़ जाएंगे। समय ही सब कुछ खेले वहाँ पे। अब आप देखिए कैसे करते हैं, तो उस पर मैं आता हूँ। और फोकस क्या होता है, तरीका बिल्कुल सिंपल है। किसी भी एक पॉइंट पर जहाँ मान रहे हो ये ए पॉइंट है, यहाँ का विभव जीरो मान लो। तरीका ये है, वहाँ का विभव जीरो मान लीजिए, और विभव जीरो मानकर क्या करिए, लूप के अलोंग घूम करके वापस आइए। ठीक है, किसी भी बिंदु के अबाउट जाना है, वहाँ विभव का मान क्या मान लीजिए, जीरो मान लीजिए, और जीरो मानने के बाद क्या घूम करके वापस आइए। देखिए लाता हूं मैं, ये चिन्ह जो है माइनस का है, ये प्लस का है। ठीक है, धारा ऐसे बह, बह रही है, धारा की दिशा में विभव घटता है, हम जानते हैं ये चीज़, क्योंकि हमेशा पता होगा आपको धारा कहाँ से कहाँ बहती है, अधिक से निम्न की ओर। अब मैं यहाँ से यहाँ जाऊंगा पार करते हुए, विभव क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। कैसे, माइनस से प्लस, वोल्टेज जो है बढ़ेगा, तो कितना बढ़ेगा, ये वी बढ़ जाएगा।
ठीक है, फिर यहाँ से यहाँ पहुँच गए, यहाँ वी है, यहाँ वी है, धारा की दिशा में विभव हमारा घटता है, धारा की दिशा में विभव घटता है। और ये पहले दिन बताई थी मैंने आपको ये चीज़ कि धारा कहाँ से कहाँ बहती है, अधिक विभव से निम्न विभव की ओर घटता है। घटा दो भैया, कितना घटेगा, आई इंटू आर, तो आई इंटू आर करोगे ये जीरो आ जाएगी बात, देख लीजिए। तो यहाँ से प्रूव हो गया V is equals to क्या होता है, I R, देख लीजिए। मतलब कोई भी सवाल अगर आप चाहें उसको इससे कर सकते हैं, बट करना मत क्योंकि टाइम बहुत लगेगा, ठीक है। हमारा जो लूप का लॉ है बस उसको हमें पता होना चाहिए, बाकी हम ज़्यादा यूज़ इसको करते नहीं है। करंट जो लॉ है वो हमारा फिर भी कंपैरेटिवली आसान है, दोनों आसान तो दोनों ही है, बट इनके आधार पता होना चाहिए। देख लीजिए इसको आप आराम से बताइए। तो I think ये समझ लिया होगा आपने किरचॉफ का करंट लॉ और किरचॉफ का वोल्टेज लॉ, दोनों लॉस बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। अभी दो लॉस के बाद हम आगे बढ़ने वाले हैं, इनके क्वेश्चन अभी करेंगे, टेंशन मत लो क्वेश्चंस का, सवाल बिल्कुल होंगे इसमें और काफ़ी बढ़िया सवाल हैं, स्टार्टिंग के ईजी, बाद के टफ। अब दूसरा प्रोस्पेक्टिव पे आया जाए, इसके बाद की जो बात है उसको बोलते हैं हम लोग यहाँ पे that is said to be power, शक्ति, ठीक है, प्रतिरोध की शक्ति या पावर की बात करते हैं। तो नेक्स्ट लिखिए प्रतिरोध की शक्ति, ठीक है, प्रतिरोध की शक्ति की बात करते हैं। आइए पावर ऑफ रेसिस्टेंस, ठीक है, प्रतिरोध की शक्ति, पावर ऑफ रेसिस्टेंस की बात करते हैं, क्या होता है देखिए, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक जो आपका है वो पावर की बात करते हैं, पावर ऑफ रेसिस्टेंस। एक्चुअली इस पे काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं नीट में, jee में, बट एक सिंपल सा फॉर्मेट है उसको आपको याद रखना है। कोई भी रेसिस्टेंस है उसकी हम बात करें तो उसकी पावर की बात करेंगे। पावर मतलब शक्ति व्यय, कितनी शक्ति व्यय करता है वो, ठीक है। शक्ति व्यय का मतलब एक्चुअली क्या है, कितनी पावर कंज्यूम कर रहा है। जैसे कि आपको पता होगा एलईडी खरीदने जाओगे तो पूछेंगे कितने वॉट का चाहिए, तो वॉट का मतलब क्या है, पावर कंजप्शन है। जैसे कि ये मान लीजिए आपने आठ वॉट की एलईडी ली, सोलह की ली, चौबीस की ली, तो फ़र्क इतना ही होगा कि कंजप्शन ज़्यादा होगा। ज़्यादा कंजप्शन होगा तो क्या होगा, उसकी लाइट जो निकलेगी वो भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। पावर ज़्यादा मतलब क्या है, उसकी ब्राइटनेस भी क्या होती है, ज़्यादा। आइए समझते हैं। तो देखिए पावर का एक फॉर्मूला है वो आपको समझना पड़ेगा। पावर लिखते हैं पी से, पी होता है पावर आपका। पावर के हम लोग तीन फॉर्मूले समझते हैं। पहला फॉर्मूला जनरल फॉर्मूला जो है उसे बोलते हैं आई इंटू वी। पावर जो है वो बहुत सिंपल सा है, आई क्या है धारा, और वी क्या है विभव। आई इंटू वी, धारा इंटू विभव जो हो जाएगी शक्ति हो जाएगी। Power is I into V, ये पावर है आपका। दूसरी अगर बात की जाए तो अगर हम देखें एक और फॉर्मूला, तो क्योंकि वी बराबर I R होता है, दूसरा हो जाएगा आई स्क्वायर आर. दूसरा फॉर्मूला क्या है पावर का, आई स्क्वायर आर.
ठीक है, ये सूत्र है बेटा, सीधे सीधे याद रखने पड़ेंगे, आई स्क्वायर आर। और तीसरा है आपका वी स्क्वायर बाय आर। तीनों में से कोई भी याद कर लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, तीनों फॉर्मूले सेम टू सेम है। वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है, तो V square by R, I square R, और ये इस तरह से चलेगा। तो पावर की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी, आई स्क्वायर आर, है ना, वी स्क्वायर बाय आर। देख लीजिए, I square R, V square by R और आई वी, तीन फॉर्मूले। आप उस तीन की जरूरत क्या है, है ना, तो भैया तीन की जरूरत इसलिए है क्योंकि ये हमारा जो पहला फॉर्मूला लगता है आई स्क्वायर आर, वो लगता है सीरीज कॉम्बिनेशन में। क्योंकि सीरीज कॉम्बिनेशन में अगर आप देखें तो सीरीज कॉम्बिनेशन देखो कहीं भी लगाइए फॉर्मूला, बट सीरीज में धारा समान होती है, इसीलिए करंट को सेम रखते हुए हमें समझना आसान होता है। तो सीरीज में जनरली हम इसको सोचते हैं, ठीक है। दूसरा लगाते हैं हम लोग किसमें, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। इसको लगाते हैं हम लोग पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन जो है उसमें हम इसको लगाते हैं, क्योंकि समांतर क्रम में धारा जो है वो हमारी क्या होती है, कहीं ना कहीं विभव क्या है, समान होता है। समांतर क्रम में विभव समान होता है, तो उसके आधार पर हमारा फॉर्मूला ये लगता है, power is equal to V square by R. देख लीजिए, अभी तीनों फॉर्मूले अगर आप समझ जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। ये इस प्रकार है, ठीक है। सवाल बनता है इसमें बल्ब के लिए, तो बल्ब के लिए एक कंडीशन है, वो मैं बता देता हूँ आपको। बल्ब के लिए कंडीशन क्या है, अगर बल्ब की बात की जाए आपसे तो बल्ब के लिए कंडीशन फिक्स होती है, ठीक है। देखिए हमारे जो इंडिया में बल्ब बनते हैं, बल्ब की अगर बात करें तो बल्ब के लिए बहुत सारे क्वेश्चन आ चुके हैं, ठीक है। अगर बल्ब का पावर ज़्यादा होगा तो उसकी चमक, उसकी ब्राइटनेस ज़्यादा होगी, ठीक है। अगर कोई बल्ब है ज़्यादा पावर कंज्यूम कर रहा है तो उसकी ब्राइटनेस भी क्या है, चमक भी क्या है, ज़्यादा होगी। सोचिए इस बात को, सोचेंगे तो बात क्लियर है यार कि सर बल्ब है, ज़्यादा पावर कंज्यूम कर रहा है तो शक्ति व्यय कर रहा है, तो उसकी हमारे पास कहीं ना कहीं अगर पावर ज़्यादा होगी तो पावर कंजप्शन ज़्यादा होगा तो ब्राइटनेस जो होती है वो भी क्या होती है आपकी, ज़्यादा होती है। चमक जो है वो भी क्या होती है, ज़्यादा होती है। ज़्यादा ब्राइट होगा, ज़्यादा चमक होगी, ज़्यादा, देख लीजिए इस बात को, ठीक है ना। तीसरी बात करें तो इसमें एक और कंडीशन है, एक होता है हमारा, देखो हमारे लिए जो बल्ब बनते हैं, हमारे जो हमारे घरों में जो बल्ब हम इस्तेमाल करते हैं वो बनते हैं 220 वोल्टेज का, ठीक है। तो जो पावर आप इस्तेमाल करते हो वो पावर एक्चुअली क्या होती है, वी स्क्वायर बाय आर. घरों के बल्ब के लिए हम लोग पावर यूज़ करते हैं वी स्क्वायर बाय आर, और इसे बोलते हैं रेटेड पावर, ठीक है। रेटेड जो पावर होती है आपकी वो होती है एक्चुअली, है ना, रेटेड पावर जो होती है आपकी हमारा पी होता है, और पी की वैल्यू क्या होती है, वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है। आर क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा वी स्क्वायर बाय पी, बल्बों के लिए बात कर रहा हूं मैं, है ना। आर हो जाएगा वी स्क्वायर बाय पी। देखिए बल्ब के लिए बात कर रहा हूँ, तो किसी बल्ब के पास जो रेसिस्टेंस है हमारा वो इस प्रकार है। बहुत ही बढ़िया, शानदार।
जानते हैं आप इस चीज़ को, बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे क्या है, एक्चुअली इंडिया में जो है, भारत में जो है हमारा बल्ब बन रहा है वो 220 वोल्टेज तैयार हो रहा है, 220 230 की तैयार हो रहा है। तो 220 का अगर वोल्टेज है तो रेसिस्टेंस प्रतिरोध क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा आपका V square by that is P, या R is equals to V square by P, या V is equals to क्या आ जाएगा आपका P is equals to V square by R. जब भी कोई सवाल आएगा और वहाँ पावर की बात कर रहा है तो रेटेड पावर जो होती है उसकी वी स्क्वायर बाय आर होती है, है ना। तो ये फॉर्मूला याद रखना। और बल्ब में चमक की जब बात करेंगे, ज़्यादा हमारे पास पावर होगी ज़्यादा चमक आएगी। इसलिए जब भी घर, जब भी आप बल्ब लेने जाएंगे तो 8 वॉट की चमक कम होती है, 16 वॉट की चमक ज़्यादा होती है, 24 की और ज़्यादा होती है, और बढ़ा दोगे और बढ़ जाएगी, इस तरह से चलेगा। ठीक है, तो आप इसको देख लीजिए, ये बेसिक पावर है। अब कहानी जो है इसके आगे और बनती है कि यहाँ पे दो कॉम्बिनेशन होते हैं, एक होता है सीरीज कॉम्बिनेशन और एक होता है बल्ब का पैरेलल कॉम्बिनेशन। ठीक है, ये वाला जो पार्ट है वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए दो कॉम्बिनेशन है, सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ बल्ब। ठीक है, सीरीज कॉम्बिनेशन की अगर बात करें तो सीरीज कॉम्बिनेशन ऑफ बल्ब जो है अगर आप देखोगे तो क्या होता है वो भी एक बार देख लीजिए। Series combination of bulb, bulb का श्रेणीक्रम, बल्बों का श्रेणीक्रम। मान लो एक बल्ब हमारे पास इस प्रकार लगा रखा है, दो बल्ब की बात कर लेते हैं ताकि आप समझ पाओ। एक बल्ब आपके इस प्रकार से और एक बल्ब इस प्रकार से, ठीक है। यहाँ पे दोनों बल्ब जल रहे हैं और लगा रखा है उसके बीच में हमने बैटरी इस प्रकार, ठीक है। ये बल्ब जो है इसका पावर P1 है और ये बल्ब का पावर P2 है, ठीक है। सवाल आपसे पूछेगा, बताइए अगर P1 P2 की बात करें, अभी पावर कौन सी है, ये है रेटेड पावर। सवाल पूछे कौन सा बल्ब अधिक चमकेगा, कौन सा बल्ब ज़्यादा चमकेगा, किसकी ब्राइटनेस ज़्यादा होगी, ठीक है। अब यहाँ पे आप शौक हो जाएंगे, आप तो पढ़ा होगा आपने तो ठीक है। अगर यहाँ पे देखा जाए तो पावर जो है इसका मान लीजिए मैंने एक 100 वॉट का लगा दिया, एक 50 वॉट का। पूछ रहे हैं किस वाले पावर या किस वाले हमारे बल्ब के पास ज़्यादा चमक होगी, ज़्यादा ब्राइटनेस होगी, ये सवाल पूछते हैं, ठीक है। अब सोचना तो एक्चुअली क्या है, अगर आप देखें तो इस पूरे सर्किट में करंट की वैल्यू सेम जा रही है, करंट की वैल्यू सेम जा रही है, तो P1 डैश जो होगा आपका वो क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर आर वन, ठीक है। या पावर की वैल्यू की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर आर हो जाएगा। जिसका अधिक प्रतिरोध उसका कम हो जाएगा हमारा पावर, सॉरी जिसका अधिक प्रतिरोध उसका क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगी शक्ति व्यय। तो यहाँ पे उल्टा होता है, ठीक है। यदि इफ हमें दे रखा है यहाँ पे P1 is more than P2, सोचिए इस बात को, यदि P1 P2 से अधिक है, P1 is more than P2, तो इन दैट केस क्या होगा, अगर P1 P2 से अधिक है तो रेसिस्टेंस कम हो जाएगा उसका, क्योंकि अगर आपने ध्यान दिया हो बल्ब के लिए पावर इज इक्वल्स होता है वी स्क्वायर बाय आर। अगर पावर ज़्यादा है तो रेसिस्टेंस कम है, तो मल्टी मतलब क्या है हमारा आर वन का मान क्या होगा, आर टू से कम होगा। तो इसका मतलब अगर हम देखें कौन ज़्यादा चमकेगा, तो बल्ब अगर हम इसको ले लेते हैं ए बल्ब और ये बी बल्ब, तो बी बल्ब ज़्यादा ब्राइट होगा ए से, ठीक है। तो यहाँ है ना bulb B is more brighter than, है ना, bulb B is more brighter than A, ठीक है। अगर आप समझें इस बात को, more brighter than A, bulb जो बी है आपका, बी बल्ब जो है वो ए से अधिक चमकेगा। रीजन क्या है उसके पीछे, सोचिए रीजन क्या है, what is the reason behind that. तो रीजन ये है कि जो बल्ब ज़्यादा पावर का है उसका रेसिस्टेंस कम हो गया। तो यहाँ पे खेल उल्टा चलता है एक्चुअली, कहने का मतलब यहाँ पे खेल उल्टा चलता है एक्चुअली, मतलब ये है कि सीरीज कॉम्बिनेशन इसलिए हम यूज़ नहीं करते घरों में। कभी आपको अगर पता हो ये चीज़, अगर बेसिक इन्फॉर्मेशन हो, तो सीरीज़ कॉम्बिनेशन में जो बल्ब होते हैं वो अपनी मैक्सिमम पे नहीं जल सकते, क्योंकि वो क्या है, कहीं ना कहीं पावर कम एब्जॉर्ब करते हैं। इसलिए यहाँ फॉर्मूला जो होता है पावर इक्विवेलेंट का, वो होता है one upon P one plus one upon P two, one upon P N. Series combination में जितना बल्ब ज़्यादा पावर का होगा उतना कम जलता है, पावर बढ़ा दोगे कम जलेगा वो, फैक्ट ये है। मान लो आप 200 वॉट का बल्ब खरीद के लाए और लगा दिया सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो चमक कम आएगी उसकी, ये फैक्ट है इसमें, ठीक है। जितना कम पावर का है उतना अधिक चमकेगा। ये सीरीज में होता है, नॉर्मल कंडीशन में नहीं। आप सोचो घर में लगा दूं, ऐसा घरों में नहीं होगा, क्योंकि हमारे घरों में कौन सा कॉम्बिनेशन है, पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पे कहानी में ट्विस्ट इतना ही है, पैरेलल कॉम्बिनेशन घरों में। देखिए इस बात को, सोचिए इस बात को, तो ये है हमारा सीरीज कॉम्बिनेशन। सीरीज में उल्टा चलता है बेटा, है ना। सीरीज में हमारा क्या है, बल्ब भी यहाँ पे अधिक चमकेगा यदि हमारा P1 की वैल्यू ज़्यादा है। बिल्कुल, बहुत बढ़िया। हिंदी में बोल रहा हूँ यार, इंग्लिश में क्या बोल रहा हूँ मैं, सब बात हिंदी में कर रहा हूँ, हिंदी चल रही है हमारी, बस लिख दिया है कि इंग्लिश में क्या है, ब्राइटर समझते हो इतना तो यार, ब्राइटनेस, क्योंकि आगे तुम्हें पढ़ना भी तो है इंग्लिश में, नीट की पढ़ाई पूरी इंग्लिश में ही है, हिंदी में कुछ नहीं है वहाँ पे आगे, इसलिए कंबाइन करके चलिए, नहीं तो क्या होगा, बहुत आपको लॉस होगा फिर आगे, ठीक है। हल्का सा वैसे भी सब इंग्लिश में, हिंदी में लिखा है सब कुछ। आगे आइए, देखिए नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं। अब नेक्स्ट पार्ट जो है इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन।
अब देखिए पैरेलल कॉम्बिनेशन की अगर बात करें तो पैरेलल कॉम्बिनेशन जो है, पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होगा अगर आप समझें तो वो भी बिल्कुल ईजी सा है। और रियल लाइफ में आप देखेंगे तो हमारे घरों में, हर डिवाइस में, हर कंपनी में पैरेलल कॉम्बिनेशन ही यूज़ होता है, ठीक है। तो क्यों होता है ऐसा, कारण क्या है उसका? तो अगर आप देखिए तो हमारे घरों की बात करें तो जैसे मान लीजिए एक बल्ब है, दूसरा बल्ब है और दो बल्ब दे रखे हैं, ठीक है। इनको लगा दिया हमने पैरेलल कॉम्बिनेशन में, ठीक है। ये बी वन बल्ब है, ये बी टू बल्ब है, ऐसा मान लीजिए दो बल्ब है आपका, इसकी पावर पी वन है, इसकी पावर पी टू है। अब यहाँ वो दिक्कत नहीं है क्योंकि यहाँ पे वो हमारा वोल्टेज सेम है और वोल्टेज सेम है तो जिसका पावर ज़्यादा होगा वही चमकेगा, क्योंकि यहाँ फॉर्मूला क्या लगाया जाएगा पावर का, यहाँ फॉर्मूला लगाया जाएगा पावर का वी स्क्वायर बाई आर, सोचिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए, यदि इफ ऐसा हो जाए आपका, यदि हमारा P1 ज़्यादा है P2 से, यदि P1 अधिक है P2 से, तो क्या होगा इस कंडीशन में, if P1 is more than P2, तो इन दैट कंडीशन आप जानते ही हैं, if P1 is more than P2, तो अब जो है हमारा जो B1 बल्ब है, है ना, B1 is more brighter, अधिक ब्राइटर होगा, ठीक है, B1 is more brighter than B2, ऐसा देख लीजिए। B1 क्या है, ज़्यादा चमकेगा भैया, B2 हमारा कम चमकेगा, क्योंकि यार वही बात है, पावर ज़्यादा है इसकी, इसलिए यहाँ पावर का फॉर्मूला कभी आप ध्यान देंगे, कभी देखा हो आपने, तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P इक्विवेलेंट का P1 plus P2 up to Pn। हमारे घरों में सारे डिवाइसेस जो होते हैं वो पैरेलल कॉम्बिनेशन में होते हैं इन जनरल, ठीक है, देख लीजिए। तभी तो क्या होता है, आप जब भी क्या करेंगे, ऐड करेंगे, जैसे मान लो दस लाइटें जल रही हैं हमारे घरों में, सबको क्या कर दोगे आप, जोड़ दोगे। दस लाइटें अगर जल रही हैं, सभी को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। इसलिए हमारे घरों में जो बिल आता है वो बहुत आसानी से आता है। मान लो आपने दो लाइटें जलाई हैं चार चार घंटे के लिए, जो भी पावर कंजप्शन होगी उसकी पर आवर, उससे क्या होगी, हमारी रीडिंग बन जाएगी, और उस, उस रीडिंग से हमारा जो मीटर होता है वो उसका बिल बना लेता है। सीरीज कॉम्बिनेशन में आएगा तो कहानी उल्टी हो जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या है, सीरीज और पैरेलल में ये फ़र्क है, ठीक है। सीरीज और पैरेलल में क्या है, ये फ़र्क है। तो ये फ़र्क हमारा है, इसलिए हमारे क्या है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में अगर आप देखेंगे, है ना, पैरेलल कॉम्बिनेशन में अगर आप देखेंगे यहाँ पे, तो यही चीज़ होती है। पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होता है, हमारे सभी बल्ब जो होते हैं उनका सीधा सीधा एडिशन होता है। इसलिए हमारे घरों का या कहीं पे भी अगर मीटर लगा होगा तो वहाँ पैरेलल कॉम्बिनेशन मिलेगा आपको, क्योंकि हमेशा एडिशन होगा सीधा पावर का, ठीक है। दो बल्ब जल रहे हैं आपके बी वन बी टू से जोड़ दीजिए उसको, कितने घंटे चल गए, वो हमारा इस प्रकार चलता है।
हाँ सर जी क्यों उल्टा हो रहा है? देखिए उल्टा इसलिए हो रहा है, इसका रीज़न बहुत सिंपल सा है, क्योंकि सीरीज कॉम्बिनेशन में जो जिस वोल्टेज बनाया गया है, मान लीजिए मेरा बल्ब बना है 220 वोल्टेज पे, अब मैंने लगा दी बैटरी 110 की, तो जो वोल्टेज डिवाइड होगा, आपने ध्यान नहीं दिया या तो आपका बेसिक अगर सही है तो आप समझ पाएंगे इस चीज़ को, यहाँ का वोल्टेज वी वन हो जाएगा, यहाँ का वी टू। एक्चुअली क्या है, जिस वोल्टेज के लिए बनाया गया है वो बल्ब, उस वोल्टेज उसको नहीं पहुँच पा रहा। आपने बनाया 220 पर, है ना, लगा दिया 220 का, बट अब इस तक कितना पहुंचेगा, 50, 60, 70, 80। तो कम वोल्टेज पहुंचेगा तो कम पावर डेवलप करेगा, और कम पावर डेवलप करेगा मतलब क्या है, इनवर्स रेशियो में चलता है ये, जितना बड़ा रेसिस्टेंस उतना ज़्यादा पावर करता है यहाँ पे, ये जितना पावरफुल बल्ब होगा उतना कम हमारा क्या होगा, ये इस प्रकार चलता है। तो इसलिए क्या है, ये फ़र्क है। बाकी सीधा याद कर लीजिए आप, याद करेंगे तो काम आ जाएगा। <clears throat> चलिए इसके बाद जो है पैरेलल कॉम्बिनेशन, सीरीज कॉम्बिनेशन, इस तरह के सवाल अभी करने वाले हैं, आइए देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, इसको बोलते हैं हीट, ऊष्मा। ऊष्मा कितनी उत्पन्न होगी उसकी बात करते हैं, तो हीट की बात करते हैं, ठीक है। हीटिंग इफेक्ट्स ऑफ करंट बोलते हैं उसको, हीटिंग इफेक्ट्स ऑफ करंट, ठीक है। हीटिंग इफेक्ट की बात करते हैं, इफेक्ट ऑफ करंट, धारा का ऊष्मीय प्रवाह, ठीक है। Heating effects of current, current की वजह से क्या हीटिंग इफेक्ट्स आता है उसकी बात करते हैं। अब देखिए करंट जो है, धारा जो है, अगर बहेगी कहीं से तो वहाँ क्या है, सिस्टम गर्म हो जाता है। जैसे मान लीजिए आप कोई भी सिस्टम अगर यूज़ कर रहे हैं, लैपटॉप का इस्तेमाल कर रहे हैं, लैपटॉप चला रहे हैं, मोबाइल चला रहे हैं, आप कोई भी सिस्टम आप इस्तेमाल करते हैं, उन सिस्टम में देखा होगा हीटिंग इफेक्ट, गर्म हो जाना एक बहुत कॉमन सी परेशानी है। क्यों गर्म होता है अब उसकी आज बात करने वाले हैं। बाकी फॉर्मूला एक सिंपल सा है, ये समझिए। कोई भी सिस्टम हो, चाहे टीवी चला रहे हो आप, लैपटॉप चला रहे हो, कंप्यूटर चला रहे हो, मोबाइल चला रहे हो, कोई भी सिस्टम, इलेक्ट्रिकल सिस्टम है, वो गर्म क्यों होता है वो सोचिए। तो हो क्या रहा है, जब वो सिस्टम काम करेगा, तो सिस्टम चल रहा है, वर्क कर रहा है, तो करंट उसमें निरंतर रूप से क्या है, बह रहा है। करंट उसमें हमेशा बहेगा, करंट बहेगा तो उससे क्या होगा, प्रतिरोध की वजह से क्या होता है, ऊष्मा प्रवाह करती है। अगर मान लीजिए मोबाइल आपने दो घंटे चलाया और ये मोबाइल आपने चार घंटे चलाया, तो जब ज़्यादा देर चलाएंगे मोबाइल तो हीटिंग इफेक्ट्स क्या होंगे, ज़्यादा प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। क्योंकि जब तक मोबाइल काम करेगा उसमें पावर कंजप्शन होती जाएगी, कंजप्शन होगी, उससे क्या होगा, कहीं ना कहीं हमारा, कहीं ना कहीं हमारा क्या होगा, हीटिंग इफेक्ट्स होते हैं। और ये हर डिवाइस में, पंखा चलाओ, कूलर चलाओ, एसी चलाओ, सब में होता है हीटिंग इफेक्ट्स। ठंडा करने के लिए सिस्टम बनाया जाता है उसको फिर, ठीक है। तो देखिए हीट बोलते हैं, हीट का एक फॉर्मूला सिंपल सा है, पावर इनटू टाइम। हीट का फॉर्मूला होता है, इसको बोलते हैं हीटिंग इफेक्ट्स, ऊष्मा, है ना। हीट का फॉर्मूला क्या होता है, पावर इनटू टाइम। तो ये फॉर्मूला सिंपल सा फॉर्मूला है, बाकी आप एक बार समझ लेना इसको, आसान सा फॉर्मूला है। एच इज इक्वल टू क्या होता है, पावर इनटू टाइम, ठीक है। तो पावर इनटू टाइम, है ना, शक्ति गुणा समय, वो हो जाएगा हमारा ऊष्मा।
शक्ति गुणा समय, जो शक्ति बह रही है पर सेकंड पर सेकंड, ठीक है, उस तरह से। जैसे मान लीजिए आपने पढ़ाई कर ली तो आपका दिमाग भी गर्म हो जाता है ना एक्चुअली, वही मतलब समझ लीजिए। आप अगर कोई चीज़ पे फोकस करेंगे, काम करेंगे, तो कहीं ना कहीं दिमाग काम करना एक टाइम के बाद बंद कर देगा, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी एनर्जी लॉस हो गई है। वैसे ही कुछ एनर्जी का लॉस है। हीट का मतलब ही क्या होता है? लॉस। हीट का मतलब क्या है? लॉस की बात कर रहा है, हानि की बात कर रहा है, है ना, लॉसेस की बात कर रहा है, ठीक है। आइए अब हीट की बात करें, पावर क्या हो जाएगा आपका? आई स्क्वायर आर या वी स्क्वायर बाय आर. इसके जो फॉर्मूले बनते हैं वो बनता है आई वी इंटू हमारा टी, पहला फॉर्मूला, ठीक है। अच्छा, हीट की बात करें तो हो जाएगा I square R into T, दूसरा फॉर्मूला, ठीक है। तीसरी बात करें तो क्या होगा? V square by R into T, ठीक है, आई वी टी, ठीक है। दूसरा हो जाएगा आपका आई स्क्वायर आर टी और तीसरा हो जाएगा आपका V square by R into T. तो ये तीन फॉर्मूले बनते हैं हमारे आई वी टी, और अच्छा दोनों सेम ही है, दिख रहे होंगे आपको, पावर इंटू टाइम। अच्छा, हीट का एक फॉर्मूला और बनता है, अगर एच की बात करें तो integration of P D T, ये कभी कभार काम आएगा, नीट में कम आएगा, jee वगैरह में ज़्यादा आएगा। पी डी टी, पी का मतलब क्या है? पावर ट्रांसफर, डी टी का मतलब क्या है? टाइम के रिस्पेक्ट में। बिल्कुल बिल्कुल, है ना, बहुत बढ़िया, सही है। अगर माइंड कूल होता है पढ़ने से तो बहुत अच्छी बात है, बट बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिनका कूल होगा माइंड पढ़ने से, ठीक है। काफ़ी लोग जो है पढ़ने के बाद क्या है, गर्म हो जाते हैं एक्चुअली। तो वही मतलब है कि हीटिंग इफेक्ट का मतलब यही है, कहीं ना कहीं क्या होगा, आप जब कोई काम करते हैं तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे क्या होता है, कोई भी वर्क हो रहा है सिस्टम में तो वर्क क्या है, हीट में कन्वर्ट होता है, वो हीटिंग इफेक्ट्स है। इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हैं और हम इसका यूज़ भी करते हैं। जितने भी हमारे इलेक्ट्रिकल हीटर होते हैं, जैसे मान लीजिए आपने कोई इलेक्ट्रिक हीटर बनाया तो उसमें आप यही यूज़ करोगे। जितने भी हीटर वाली कंपनी है उन्होंने भी यही यूज़ कर रखा है। जो ऊष्मा हानि होती है उस ऊष्मा से पानी गर्म करने में काम में लेते हैं। जो आप लोग रॉड यूज़ करते हो, इलेक्ट्रिक रॉड्स, उन सब में यही चीज़ हो रही है, ठीक है। क्या हो रहा है उनमें, जो हीट लॉस हो रहा है उस लॉस का क्या है, हमारे कोई पोर्शन जो है वो पानी को मिल रहा है और पानी गर्म होना शुरू हो रहा है, इस तरह से चलता है। चलिए अब यहाँ पे वो फैक्टर देख लीजिए आप, किसमें लगाएंगे बेटा, सीरीज कॉम्बिनेशन लगाएंगे, सीरीज कॉम्बिनेशन देख लीजिए, सीरीज कॉम्बिनेशन में उसको अप्लाई करेंगे, इसे कहाँ लगाएंगे, पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाएंगे, पैरेलल, क्योंकि इसका लिए हमारा पास बिग फिक्स डेफिनेशन है, देख सकते हैं इसको। अब देखिए हीट की यूनिट की बात करें, अगर मात्रक की बात किया जाए तो मात्रक क्या होगा वो उसको एक बार देख लीजिए आप, ठीक है। इसको हम लोग यूज़ करते हैं इन जनरल, हमारे कुछ क्वेश्चंस बनते हैं उसके अंदर।
जैसे कि अगर देखा जाए तो पहली कौन सी क्वांटिटी है, स्केलर क्वांटिटी है, कोई डायरेक्शन वगैरह उस पर होता नहीं है। दूसरी बात, अगर मात्रक की बात करें, होता तो इसका जूल ही है, क्योंकि है तो एनर्जी, है तो ऊष्मा ही, है तो ऊर्जा ही, है तो हमारा एनर्जी का फ्लो। इसका यूनिट जो एसआई यूनिट की बात करें तो क्या होगा, जूल ही होगा। पर जो हमारे घरों में मीटर का जो रीडिंग आता है वो देखा होगा आपने, किलो वॉट आवर सुना होगा आपने, किलो वॉट आवर जो हम बोलते हैं ना एक यूनिट मतलब क्या है, किलो वॉट आवर, ठीक है। अगर एक यूनिट की बात करें जो घरों में आपकी बिजली आती है उसको बोलते हैं एक किलो वॉट, ठीक है। तो किलो वॉट आवर का मतलब क्या हो जाएगा, किलो वॉट आवर, ये इस प्रकार से होता है, ठीक है। तो ये हमारा क्या है एक्चुअली अगर देखा जाए तो ये हमारे पास क्या है, एक किलो वॉट आवर। तो घरों में बिजली आ रही है वो इस प्रकार से आ रही है, एक किलो वॉट आवर जिसको हम बोलते हैं एक यूनिट, ठीक है ना। दो यूनिट क्या हो जाएगा, दो किलो वॉट आवर। इसका मतलब क्या है, कितना किलो वाट पर आवर चल रहा है। जैसे मान लीजिए आपने एक सौ वॉट का बल्ब लिया, ठीक है, सौ वॉट का बल्ब लिया और उसको मान लो आपने दस घंटे चलाया, तो सौ वॉट का एक घंटे में कितना हो जाएगा, सौ वॉट आवर, ठीक है। दो घंटे में दो सौ वॉट, ठीक है, दस घंटे में एक हज़ार वॉट आवर। अब एक हज़ार जो है वो एक किलो वाट होता है एक्चुअली, ठीक है। तो एक सौ वॉट का बल्ब जो है आपका, जब आपका क्या चलेगा, दस घंटे चलेगा, तो उस कंडीशन में एक यूनिट कंजप्शन करेगा वो। ऐसे डिवाइसेस अपना अपना अपने हिसाब से कंज्यूम करते हैं, ये फैक्टर होता है, ठीक है। तो अब बारी है क्वेश्चंस की। तो पावर हमने पढ़ लिया है, हीट हमने पढ़ लिया है, इसके फॉर्मूला हमने देख लिए हैं। आइए क्वेश्चंस करना स्टार्ट करते हैं, तैयार हो जाइए, कॉपी पेन निकाल लीजिए, तैयार हो जाइए इसमें। आइए सवाल की बात करते हैं। देखिए चलिए फर्स्ट क्वेश्चन बताइए। चलिए आइए फर्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, फटाफट से करना स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन <clears throat> क्या बोला, दो सौ वोल्ट का हमारे पास दे रखा है, दो सौ वोल्टेज दे रखा है आपको, बीस वोल्टेज, हज़ार वोल्ट का बल्ब कर रखा है, कनेक्टेड अक्रॉस वन थाउजेंड मेन सप्लाई, ये दे रखा है एक सौ दस मेन सप्लाई है, और बोला है पावर कंज्यूम कितना करेगा। तो पहले बेटा आर निकाल लीजिए, इससे आर क्या होगा आपका, वो हो जाएगा वी स्क्वायर बाई पी, याद करिए अभी वी स्क्वायर बाई पी क्या हो जाएगा आर। <clears throat> वी कितना है आपका यहाँ पे देखेंगे अगर तो वी है दो सौ बीस, दो सौ बीस का स्क्वायर और अपॉन पी कितना है आपका one ten to power three, यहीं छोड़ दो उसको। अभी आई वी स्क्वायर बाई पी हमारे पास क्या हो गया, आर आ गया एक्चुअली। अब देखेंगे यहाँ पे तो निकालना क्या है आपको यहाँ पे, तो यहाँ पे हमें निकालना है एक्चुअली, हमें पावर कंजप्शन की बात कर रहा है, पावर निकालना है, तो पावर डैश पी डैश निकालना है, तो क्या होगा वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है। वी का मान क्या हो जाएगा आपका 200, 200, देखो वी का मान अब नया कितना हो चुका है 110 का होल स्क्वायर, और आर कितना है 220 का होल स्क्वायर बटा टेन टू पावर थ्री। देखिए देख लीजिए आप, 220 का होल स्क्वायर बटा टेन टू पावर थ्री, तो 220 का होल स्क्वायर बटा टेन टू पावर थ्री, ठीक है ना, तो होल स्क्वायर बटा टेन टू पावर थ्री क्या आएगा, दस एक हज़ार आ जाएगा। अगर यहाँ सॉल्व करेंगे तो 110 से कटेगा आपका दो बार में, चार बार में, तो 250 वॉट आना चाहिए आंसर, तो 250 वॉट चलेगा। तो आंसर क्या आ जाएगा आपका टू फोर्टी, टू फिफ्टी वॉट, ये आंसर है आपका फोर्थ ऑप्शन। मतलब आपने वही बल्ब सेम टू सेम कम वोल्टेज पे लगा दिया तो पावर कंजप्शन भी क्या हो जाएगा आपका कम। चलिए नेक्स्ट पे आते हैं, अगला सवाल पर आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। एक बल्ब देखा 60 वोल्ट हमारा अंकित है, प्रतिरोध पूछा है इसने, है ना, तो क्या करेंगे आप, फॉर्मूला लगाएंगे, लगाइए फॉर्मूला, ठीक है। तो आर बराबर क्या होता है, वी स्क्वायर बाई पी। देखिए दे रखा है वो क्लियरली, आर होता है वी स्क्वायर अपॉन पी। तो वी स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका, अगर देखें तो वी स्क्वायर हो जाएगा 220 का होल स्क्वायर बटा पी कितना आपका, वो है 60 वॉट. 60 से अनुपात कर दो, आ जाएगा आंसर, ठीक है। आंसर आ जाएगा आपका, सॉल्व कर देना इसको, सॉल्व करोगे तो 220 है ना इंटू 220 अपॉन क्या बनेगा, 60 बनेगा, जीरो जीरो कट जाएगा आपका। तो इसको काट दो तीन से, दो से काट दो तीन बार में, और ये हो जाएगा आपका कितनी बार में, या तो ऐसे लिख दो यहाँ पे फटाफट से, देखो बाईस इंटू बाईस कितना होता है फोर एट फोर, तो four eight four zero upon six कर लेना, सॉल्व आ जाएगा आंसर। चलो नेक्स्ट पर आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। 50 वॉट के 10 बल्ब हमारे पास दे रखे हैं, 10 घंटा प्रति दिन उपयोग करने पर 30 दिन के एक महीने में कितनी विद्युत ऊर्जा व्यय होगी, ठीक है। तो यहाँ बोल रखा है आपको क्वेश्चन में, तो क्वेश्चन आपका ये है कि आपके पास कितने हैं, 50 वॉट के 10 बल्ब हैं, ठीक है। तो ये व्यय ऊर्जा पूछ रहा है, किसमें पूछ रहा है, किलो वॉट घंटा, ठीक है। तो किलो वॉट घंटा जो है इसमें पूछ रहा है आपसे, तो बिल्कुल फॉर्मूला बेस है। देखिए क्या करेंगे आप, कितने बल्ब हैं आपके पास, 10 बल्ब हैं, ठीक है। 10 बल्ब की अगर बात करूं, 10 बल्ब हैं, ठीक है ना, और हमारे पास 10 बल्ब हैं 50 वॉट के हैं, तो 50 वॉट के हैं, मैंने कहा ठीक है, ठीक है। फिर क्या बोल रहा है कि 10 घंटे चल रहे हैं, ठीक है, 10 आवर चल रहा है, 30 दिन के लिए चल रहा है, 30 डेज। अब मैं क्या करूंगा, एक बल्ब की बात करता हूं पहले, एक बल्ब को समझते हैं। अगर एक बल्ब की अगर बात करें, मतलब एक बल्ब को निकाल लेते हैं, पावर कंजप्शन हीट कितनी होगी, तो पावर इंटू टाइम, 50 उसकी पावर है, 10 उसका घंटा, 10 घंटे चल रहा है, तो ये 500 हो गया। इंटू कर दोगे यहाँ पे आप क्या करोगे, 30 दिन के लिए चल रहा है बेटा, 30 दिन, ये हो गया एक बल्ब की कंजप्शन। मतलब एक बल्ब आपका एक महीने में इतना चलेगा। एक बल्ब 50 वाट का है, 10 घंटे चल रहा है, इंटू 30 कर दोगे, इंटू कर दोगे आप 10 और, क्योंकि दस बल्ब है। अब आप यहाँ से एक दो तीन जीरो ले लो बाहर, क्योंकि हमें हज़ार में चाहिए, क्योंकि हमें चाहिए किलो वॉट। तो अभी क्या है, वॉट आर में आ रहा है, देख लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आंसर आएगा, तीन को बाहर ले लोगे तो ये आएगा आपका डेढ़ सौ, देख लीजिए आप, तीन को बाहर लोगे तो देखो तीन जीरो बाहर हो गया आपके, तो ये बचेगा तीन जीरो बाहर, पंद्रह और डेढ़ सौ किलो वॉट आर, मतलब एक्चुअली डेढ़ सौ यूनिट वो है ना यूज़ कर लेंगे, डेढ़ सौ यूनिट, तो डेढ़ सौ किलो वॉट आर देखिए आंसर फोर्थ है। बहुत बढ़िया, डी ऑप्शन सही है सबका, चलिए बढ़िया, परफेक्ट। अगले पर आइए, देखिए फटाफट से 2.2 किलो वाट शक्ति का स्थानांतरण हमारे 10 ओम प्रतिरोध तार से बाईस हजार वोल्ट पर करते हैं, तो ऊष्मा के रूप में हाश, शक्ति हाश पूछिए आपके, ऊष्मा के रूप में शक्ति हाश कितनी होगी, तो आई स्क्वायर आर टी होता है, देख लीजिए। तो 2.2 किलोवाट शक्ति का स्थानांतरण करते हैं, तो उसने बोला 2.2 किलोवाट पावर को ट्रांसमिट कर रहे हैं 10 ओम लाइन से, ठीक है ना। तो बस आपको क्या करना क्या है, यहाँ से ऊष्मा के रूप में कितना हो रहा है, तो देखिए आप सीधी सीधी बात अगर देखी जाए तो यहाँ पे हमारा हीट निकालना है। हीट की बात, बात, बात करें तो हीट निकालने को बोल रहा है, है ना। हीट क्या होता है, power into time, power into time होता है। हीट आपके पास इस प्रकार से दे रखा है, पावर इंटू टाइम, ठीक है। 2.2 किलोवाट पावर की ट्रांसमिट लाइन है, 2.2 किलोवाट की पावर हमारे पास ये है, दो दस ओम से हमें निकालना है, तो यहाँ पे शक्ति हाश की बात कर रहा है, पावर लॉस कितना होगा। तो ये एक्चुअली कितना ले रखा है, अगर आप इसको समझें तो ये हो जाएगा आपका 2.2 point two into one thousand, तो ये बाईस सौ हो जाएगा आपका, बाईस सौ वॉट, ठीक है, बाईस सौ वॉट अपने पास दे रखा है ये। ओके, अब कैसे करेंगे इसको, सोच सोचिए कैसे करेंगे इसको, समझिए। तो बाईस सौ वॉट अगर है यहाँ पे, दस ओम का प्रतिरोध लगा रखा है आपने, ठीक है ना, तो आपका रेसिस्टेंस जो है वो दे रखा है आपको, है ना। तो हमें निकालना है पावर इंटू टाइम, टाइम के बारे में कुछ पूछा नहीं है और यहाँ बोला नहीं कितने टाइम में होगा transfer the ten ohm line at two twenty two thousand watt, ठीक है। आई थिंक इसमें कुछ मिस्टेक है क्वेश्चन में, इतना मुझे लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या बोला है, two point two kilo watt power transmit through the ten ohm line at twenty two volt thousand volt, power lost in the form of heat will be. Power lost की बात कर रहा है, कितनी लॉस्ट पावर हो जाएगी उसकी बात कर रहा है, है ना, शक्ति हानि की बात कर रहा है। तो हमें इसको ट्रांसफ़र करना है इस फॉर्म में। तो 2.2 किलोवाट मेरे हिसाब से जो बनाए रखी है वो 220 पे बना रखी होगी, तो ठीक है ना, तो उसका रेसिस्टेंस जो बनेगा वो होएगा वी स्क्वायर बाय पी, ठीक है। तो वी स्क्वायर बाय पी देखोगे तो वी स्क्वायर बाय पी जो है आपका कितना बनेगा, 220 का होल स्क्वायर, और पी कितना है तुम्हारा 2200, ठीक है। तो 22 से देख कट जाएगा, एक बचेगा 10, तो ये बनेगा आपका 22, है ना, 22 से कटेगा तो 22 बचेगा आपका, है ना, बाईस ही बच जाएगा, तो बाईस ओम उसका है। आई थिंक कुछ गड़बड़ी है इस चीज़ में, आगे बढ़ते हैं। चल नेक्स्ट पर आइए। अगला सवाल दे रखा है आपको, सभी बल्ब जो है एक समान है, सभी बल्ब आपको, है ना, कुछ मिस्टेक हो सकती है इस क्वेश्चन में, बाकी आई थिंक कुछ या तो गड़बड़ है या अभी इसको स्किप करते हैं, आगे बढ़ते हैं, लास्ट में देखेंगे उसको। आइए देखिए, चित्र में सभी बल्ब एक समान है, कौन सा बल्ब सर्वाधिक चमकेगा? अब इस तरह के क्वेश्चन जो है नीट में, jee mains में बहुत बार आ चुके हैं, इसलिए इसको समझना कैसे करते हैं, ठीक है। तो यहाँ बोल रखा है कौन सा बल्ब सबसे अधिक चमकेगा, ये सवाल है। तो पहले करना क्या, आपको धारा निकाल लेनी है। धारा कहाँ आएगी मेनली, धारा का फ्लो, करंट का फ्लो जो होगा, आप अगर देखें, ध्यान दें तो यहाँ से करंट फ्लो करेगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर ये बटेगा दो भागों में, फिर वापस इधर आएगा इस प्रकार। तो नीचे जाएगा, मान लीजिए I one जा रहा है, ऊपर जा रहा है मान लीजिए आई टू जा रहा है, इस प्रकार। अब अधिकतम चमक की जब बात करें तो देखो इसने एक चीज़ बोली है कि सभी के सभी आइडेंटिकल हैं, सभी के सभी एक समान है, सभी के सभी यूनिफॉर्म है। और अगर सभी के सभी यूनिफॉर्म है तो अगर यहाँ देखा जाए सभी का रेडियस रेसिस्टेंस क्या होगा, सबका सेम होगा, सभी का समान प्रतिरोध हो जाएगा इस प्रकार से। तो देखिए जिसमें धारा का मान अधिकतम है, जिसमें करंट मैक्सिमम है, वहां पे हमारा पावर भी क्या होगा, मैक्सिमम होगा, क्योंकि हम पावर का फॉर्मूला यूज करेंगे हमारा आई स्क्वायर आर। धारा की जिसमें करंट जिसमें मैक्सिमम होगा उसमें, बहुत बढ़िया, धारा की वैल्यू मैक्सिमम होगी उसकी बात कर रहा है, ठीक है, धारा की वैल्यू मैक्सिमम होगी उसकी बात कर रहा है, तो आई स्क्वायर आर कर दीजिए। तो आप जानते हैं इसमें मैक्सिमम करंट यहाँ फ्लो होगा और यहाँ फ्लो होगा, क्योंकि हमारे वन और फाइव सीरीज कॉम्बिनेशन में पूरा पूरा करंट लेके जाएंगे तो हमारा क्या होगा, बी वन और बी फाइव, तो वन और फाइव जो है मैक्सिमम पावर कंज्यूम करेंगे, मैक्सिमम पावर कंज्यूम, सबसे अधिक चमकेंगे भी वही। इसका ये आंसर नहीं होगा, इसका आंसर होगा डी, ठीक है, ओनली वन नहीं होगा, वन और फाइव दोनों ही सही हैं, एक और पाँच दोनों ही सही हैं इस प्रकार, ठीक है। देख लीजिए इसको, ये पीछे वाला क्वेश्चन मेरे हिसाब से थोड़ा मिस्टेक है, यहाँ पे ऊष्मा की बात नहीं कर रहा, ये मेरे हिसाब से पूछ रहा हीट की बात नहीं कर रहा, लिखा गलत है, ये पावर ही दे रहा है इसके लिए, ठीक है। तो इस स्थान दस ओम प्रतिरोध वाली तार से इस वोल्ट तक करते हैं, तो ये पूछ रहा है। जो पावर में बात करें तो पावर ही निकालनी है मेरे हिसाब से, कुछ तो आई थिंक उसमें गड़बड़ है, छोड़ दीजिए उसको क्वेश्चन को, आइए लास्ट में देखेंगे। आइए देखिए next question, A B C bulb चित्र में दर्शाए अनुसार संयुक्त किया जाता है, तो बी व सी बल्ब समरूप हैं, यदि सी फ्यूज हो जाता है, देखिए बोला है आपका ए बी सी बल्ब है ना, बी व सी हमारे समरूप हैं, बी और सी समरूप है, बी और आपके सी एक समान है, सेम ही है, एग्जैक्ट है, ठीक है। इसका भी आर मान लो, इसका भी आर मान लो, ठीक है, इसका आर डैश मान लो, ऐसा बोला है।
देखिए पहले जो करंट आ रहा था आपका बी और सी समरूप होंगे, तो अगर पहले समरूप हैं तब की बात कर रहा है, तो सी फ्यूज़ हो गया, तो सी हटा दो भैया, सी हमारा काम नहीं आएगा, सी निकाल दीजिए। सी निकालेंगे तो रेसिस्टेंस क्या होगा, अचानक से क्या होगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। रेसिस्टेंस बढ़ जाएगा तो आप खुद देखिए यहाँ रेसिस्टेंस हमारे पास पहले R by two R by two था दोनों का, या आर बाई टू था पूरे का, रेसिस्टेंस हमारा क्या होगा, बढ़ जाएगा, क्योंकि अब क्या होगा, आर डैश प्लस आर होगा, तो करंट हमारा कम हो जाएगा, तो ए से हमारा जो ग्लो है वो कम हो जाएगा, ठीक है। देखिए आप खुद समझिए, इसमें आप पूरा समझेंगे तो देखिए मान लीजिए कि एग्जाम्पल ले लेते हैं, पहले धारा जो बह रही थी आपकी, पहले करंट जो बह रही थी आई था, आई वन ले लो, आई वन की वैल्यू क्या होगी पहले, हो जाएगी V upon R dash plus R by two, ठीक है। और आई टू की वैल्यू जो हो जाएगी आपकी, हो जाएगी वी अपॉन, अब, अब बाद में जब ये हट जाएगा तो ये आएगा आर डैश प्लस आर, मतलब क्या है, करंट कम हो गया, और जब करंट कम होगा तो बी वाला जो है वो कहीं ना कहीं, सॉरी ए वाला जो है कहीं ना कहीं हमारा कम चमकेगा, उसकी डेंसिटी क्या है, कम चमकेगा, तो इसको हटा दो पहले तो, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखिए ए वाला ये हटाओ, दोनों ब्राइट होंगे, है ना, लॉस ब्राइट। अच्छा तो ए वाला जो है हमारा कम चमकेगा, तो ए और डी हमने निकाल दिया। अब टू और थ्री देखिए आप, इसकी अगर बात करें तो पहले हमारा कनेक्टेड है, पहले करंट जो जा रहा था इसके अंदर, पहले जो भी जा रहा था आर के ऊपर डिपेंड करेगा। तो जनरली आप देखिए इसके पास पावर कंजप्शन जो होगा बिल्कुल इक्वल हो जाएगा, डिवाइड, है ना। पहले अगर देखा जाए तो इसका रेसिस्टेंस कम है तो पोटेंशियल डिफरेंस तो ये बढ़ जाएगा, ठीक है। खुद देखिए आप, अगर आप अगली बात करें तो यहाँ पे जो बल्ब नंबर बी है, अब उसके अक्रॉस वोल्टेज डिफरेंस क्या है, बढ़ जाएगा, ठीक है। और वोल्टेज डिफरेंस बढ़ जाएगा तो पावर का फॉर्मूला होता है वी स्क्वायर बाई आर, ठीक है। और वोल्टेज बढ़ गया अगर आपका, क्योंकि V by two V by two हो जाएंगे, पहले इसका अधिक था, ठीक है, तो V by two V by two voltage बढ़ जाएगा, मतलब क्या होगा, उसका कहीं ना कहीं ब्राइटनेस भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। तो ए विल, है ना, ए हमारा क्या होगा, मोर ब्राइट करेगा, तो थर्ड ऑप्शन आएगा। फिर सोचिए एक्चुअली क्या, जैसे ही आपने ये क्या किया, पहले ए बी सी लगे हुए हैं, सब चमक रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने क्या किया, सी को कर दिया फ्यूज़, फ्यूज़ करना मतलब हटा दो उसको, बेकार, सी फ्यूज़ हो गया। अब जो है मेन लाइन में करंट कम हो जाएगा, क्योंकि हमारा रेसिस्टेंस पैरेलल में रेसिस्टेंस कम है तो करंट ज़्यादा होता है। कम हुआ मेन लाइन में करंट तो हमारा जो है बी वन से या ए से उसकी ब्राइटनेस कम हो जाएगी, और बाकी दोनों से क्या होगा, हमारा बी से ब्राइटनेस क्या हो जाएगी, बी की बढ़ जाएगी, ठीक है। अगला देखिए, सौ वॉट का हमारे पास बल्ब दे रखा है, एक सौ वॉट का बल्ब है बी वन, ठीक है, और सिक्सटी वॉट के बल्ब हैं बी टू ए, है ना, और एक हमारा सिक्सटी, हाँ एक दोनों हमारे हैं ढाई सौ वॉट के उस पर रख दिया। तो ये पूछ रहे हैं बताइए B one B two B three के उत्पन्न शक्तियों को क्रमश बताना है आपको। तो भैया देखो बी वन कितने का है, साठ वॉट का है, ठीक है। बी टू कितने का है आपका, बी टू है आपका, नहीं बी वन कितने का है आपका, वो है सौ वॉट का, तो ये सौ वॉट का दे रखा है आपको, सौ वॉट। ये दे रखा है कितना आपका, ये साठ वॉट दे रखा है।
ये भी साठ वॉट दे रखा है, देख लीजिए। अब सवाल पूछ रहे हैं सबसे ज़्यादा कौन चमकेगा, ठीक है, सबसे ज़्यादा कौन चमकेगा अगर आप देखें तो सीधी सीधी बात है, तो ढाई सौ वॉट देखो 220 पे है जो भी कहानी है वो 220 पर है। अगर 220 पर अगर कहानी है तो 220 पर तो क्या है 60 वॉट हमारे पास। अब देखो जैसे ही इसको लगाओगे तो यहाँ दोनों का वोल्टेज सेम है, ठीक है। पावर जब कम होती है, जब पावर हमारा कम होती है तो पावर हमारा देखो एक्चुअली कम है तो रेसिस्टेंस हमारा ज़्यादा होता है एक्चुअली, ठीक है। अब आप पहले देखिए आर वन निकालते हैं और are to निकालते हैं, तो आर वन की वैल्यू क्या होगी, अगर आप निकालें आर वन की वैल्यू तो दो सौ बीस का होल स्क्वायर बटा कितना हो जाएगा आपका सौ, ये आर वन है। Are to की वैल्यू निकालेंगे तो क्या होगा दो सौ बीस का होल स्क्वायर बटा कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा साठ। दो सौ बीस का होल स्क्वायर बटा साठ, दो सौ बीस का होल स्क्वायर बटा सौ, ठीक है। अगर आप देखें बी थ्री पर आते फटाफट से, तो B three B one B two देखिए फटाफट से निकाला जाए तो देखिए अब हमारे पास क्या बोला, सबसे अधिक क्या है, अंकित विभव सब दे रखे हैं बराबर हैं, सही विकल्प चुनिए। सबसे अधिक पावर किसकी होगी वो निकालना है आपको। तो पावर निकालने के लिए देखिए आप इसकी बात करें तो इसका पावर जो होगा, आप बी थ्री की बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो पी थ्री जो होगा आपका क्या होगा दो सौ पचास का होल स्क्वायर, ठीक है, लिख रहा हूँ मैं दो सौ पचास का होल स्क्वायर बटा आर, आर कितना होगा उसका साठ वाला लेंगे तो क्या होगा दो सौ बीस का होल स्क्वायर बटा कितना हो जाएगा आपका साठ, ये फर्स्ट, ये पावर पी थ्री की है, ठीक है। अगर पावर पी थ्री की ये है तो आप खुद देखिए वन से बड़ा होगा तो पावर कंजप्शन जो है साठ से बढ़ जाएगा उसका, क्योंकि इसकी वैल्यू वन से बढ़ेगी तो साठ से अधिक पावर कंज्यूम करेगा, मतलब अधिक चमकेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो वोल्टेज है वो डिवाइड होगा, ठीक है, वोल्टेज डिवाइड होगा, मान लो दो सौ पचास की बात कर रहे हैं तो वोल्टेज डिवाइड अगर देखा जाए तो आर वन जो है वो हमारा कम है, ठीक है, आर वन हमारा कम है तो वोल्टेज मान लो यहाँ पे कम जाएगा, मान लो सौ यहाँ चला गया और यहाँ चला गया डेढ़ सौ चला गया, एग्जाम्पल ले रहा हूँ मैं, क्योंकि जब रेसिस्टेंस कम होता है तो वोल्टेज भी कम मिलता है। I R, आई कम है, आई तो दोनों में सेम ही जा रहा है, आर कम है तो ये कम हो जाएगा। और अगर वोल्टेज कम हो जाएगा तो पी वन जो होगा आपका, अगर आप देखें तो पी वन की वैल्यू बनेगी सौ का, है ना, सौ का होल स्क्वायर अपॉन दो सौ बीस का होल स्क्वायर इंटू सौ। तो अल्टीमेटली अब ये कम हो जाएगा। और पी थ्री या पी टू की अगर बात करें तो पी टू जो होगा हमारा वो हो जाएगा डेढ़ सौ, एग्जाम्पल ले रहा हूँ, और ये बनेगा आपका दो सौ बीस का होल स्क्वायर इंटू हमारा सिक्सटी। तो अल्टीमेटली इस बार देखेंगे तो बी थ्री सबसे ज़्यादा चमकेगा, तो डब्ल्यू सबसे ज़्यादा चमकेगा और डब्ल्यू थ्री का ऑप्शन सबसे एक ही है, ठीक है, सबसे ज़्यादा चमकेगा डब्ल्यू थ्री, तो डब्ल्यू थ्री फिर डब्ल्यू टू फिर डब्ल्यू वन। दिख भी रहा है सिमिलर कंडीशंस में, देखिए बढ़िया सवाल है, ईजी नहीं है बिल्कुल, है ना, तो बिल्कुल आसानी से इसको आप डायरेक्ट नहीं कर सकते, सिंप्लीफाई कर दिया हमने। चलिए, किरचॉफ का प्रथम नियम किस पर आधारित है? आई बराबर जीरो, तो आप जानते हैं कंजर्वेशन ऑफ चार्ज लिखवा दिया था मैंने आपको, कंजर्वेशन चार्ज पर आधारित है, देख लीजिए किरचॉफ का फर्स्ट नियम, ठीक है, कंजर्वेशन चार्ज, ठीक है। किरचॉफ दूसरी नियम किस पे आधारित है, तो आपको पता ही होगा कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का संरक्षण, एनर्जी कंजर्वेशन पर आधारित है, ये भी आप जानती हैं, ठीक है। अगले पार्ट पे आते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से परिपथ में आई का मान क्या है, ये निकालना है आई का मान, ठीक है। अब आप समझना है यहाँ पे धारा आ रही है दस एम्पियर की, इधर छः जा रही है तो यहाँ कह दी जाएगी चार एम्पियर, देख लो आप, दस यहाँ से आ रही, छः यहाँ गई तो चार हमारा यहाँ जाएगा। बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, दस छः चार, ठीक है। और चार यहाँ गई, एक यहाँ है तो यहाँ गया होगा पाँच एम्पियर, छः यहाँ पे, दो यहाँ पे, तो यहाँ आ जाएगा आठ एम्पियर, और आठ और पाँच तो पाँच प्लस आठ बराबर क्या होगा आपका आई हो जाएगा, आठ और पाँच कितना होता है तेरह एम्पियर, आराम से देख लीजिए आप, thirteen ampere is the answer, first option. तो हमने क्या किया, हमने कहा धारा यहाँ से आ रही है दस, छः गई, चार ऊपर गई, चार ऊपर गई, ऊपर से एक आ रही है तो पाँच हो गई, और यहाँ से छः आ गई, यहाँ दो आ गई, तो दोनों मिलकर आठ हो गई, आठ और पाँच तेरह, तो तेरह एम्पियर इसका आंसर आ जाएगा, देखिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रखा है आपको, प्रतिरोध दे रखा है current through the resistance R one, यहाँ निकालना है करंट, आपको I one निकालना है, ये पूछा है क्वेश्चन में। Current shown in a figure is given as, सब कुछ गिवन है, तो आर वन के दे रखी टेन, are to दे रखी है आपको ट्वेंटी और आर थ्री दे रखी है आपको थर्टी, ये दिया हुआ है आपको। चलिए वी वन दे रखा है आपको टेन, we to दे रखा है आपको that is given as V two is given as six और V three is given as five. अब ये क्वेश्चन बहुत ही जनरल क्वेश्चन है एक्चुअली, और ऐसा क्वेश्चन NEET JEE दोनों में ही आ चुका है, ठीक है। अब आप देखिए खुद ही वी वन और यहाँ पे वोल्टेज हमें नहीं पता, लिख देते हैं इसको। तो यहाँ पे आप लगाएंगे जंक्शन लॉ, कैसे लगाएंगे देखिए, करंट I one आ रहा है, मान लीजिए मैंने कहा कि यहाँ पे आई टू हमारा जा रहा है और यहाँ पे I three हमारा जा रहा है, तो यहाँ आई टू यहाँ I three लो, ठीक है। जंक्शन लॉ लगाओगे तो क्या बनेगा आपका, अगर देखें आप, incoming current is equals to outgoing current, ठीक है। आने वाला करंट क्या है, ये वाला है, जाने वाला करंट क्या है, ये दोनों जा रहे हैं, मान लीजिए ऐसा कुछ है, ठीक है। अगर आप सॉल्व करोगे तो आई इनकमिंग क्या होगा आपका, वो हो जाएगा आपका ten minus V upon ten, ठीक है, potential difference upon resistance is equals to, जब करोगे आउटगोइंग लिखोगे तो क्या लिखोगे, वी माइनस फाइव अपॉन क्या हो जाएगा आपका, इट इज ट्वेंटी, और यहाँ बनेगा आपका that is V minus, plus होगा आपका, यहाँ पे प्लस करोगे तो प्लस आएगा वी माइनस सिक्स अपॉन ये बनेगा थर्टी। सिंप्लीफाई करो, जीरो जीरो कट गया भैया, यहाँ पे पूरा एलसीएम ले लो, टेन माइनस वी की वैल्यू जो बनेगी आपकी एलसीएम लोगे तो ये आ जाएगा सिक्स आपका, ठीक है। सिक्स आएगा, थ्री आ जाएगा, तो थ्री वी माइनस क्या हो जाएगा फिफ्टीन, प्लस क्या होगा टू वी क्या हो जाएगा माइनस का ट्वेल्व, देख लीजिए ट्वेल्व इस तरह से चलेगा।
ठीक है, तो टू वी माइनस का ट्वेल्व, ये देख लीजिए, तो ये फाइव वी हो गया और ये सिक्स वी हो गया। ठीक है, सिक्स को मल्टीप्लाई कर दो तो ये आएगा आपका टेन सिक्सटी माइनस का हो जाएगा six V is equal to क्या होगा फाइव वी माइनस क्या होगा ट्वेंटी सेवन। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई कर दो आप यहाँ पे, तो ये बनेगा आपका eleven V is equal to क्या बनेगा सिक्सटी, है ना, सिक्सटी प्लस तो ये आएगा एट्टी सेवन, एट्टी सेवन तो इलेवन की वैल्यू जो आ रही है, वी की वैल्यू आ रही है एट्टी सेवन अपॉन इलेवन, ये आंसर है। सब्जेक्टिव क्वेश्चन है ये। अब इसका आंसर देखोगे तो एट्टी सेवन अपॉन इलेवन आ गया। अब निकालना आई वन था, तो आई वन क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस, तो ten minus eighty seven upon eleven divide by ten, ये आंसर आएगा। जब सिंप्लीफाई करोगे तो ये बन जाएगा कितना आपका एक सौ दस माइनस एट्टी सेवन, तो तीन तेईस, तो तेईस बटा क्या बनेगा आपका एक सौ दस, ये आंसर आएगा वन वन जीरो। ये आपका करंट एम्पियर में है। थोड़ा सा देखो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो भी है, अब इसको आप देख लीजिए इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा है, चित्र में दर्शाए गए धारा का मान ज्ञात करिए। ठीक है, तो देखिए आप अगर ध्यान दें इसको तो ये भी बहुत शानदार क्वेश्चन है। देखिए पीछे स्टार्ट करते हैं, दो चार और दो आठ बनेगा, ये पीछे से आठ बनेगा आपका, फिर आठ और आठ क्या बन जाएंगे चार। देखो ये आठ, आठ और आठ चार, फिर वापस से आठ, फिर चार, फिर वापस से नौ बनेगा। तो आर इक्विवेलेंट की अगर बात करें तो ये बनेगा आपका नाइन ओम। पूरे का जो आर इक्विवेलेंट है वो आपका कितना बनेगा नाइन ओम, नौ ओम बनेगा। देखिए बढ़िया सवाल है थोड़े से, इन सबको आपको ट्राई करना है। तो देखिए पीछे से आठ, देखो दो चार और दो, ये बन गया आपका आठ। ठीक है, आठ और आठ कितना बन गया चार, फिर वापस से बन गया आठ, फिर बन गया चार, फिर वापस बनेगा तो तीन और चार और दो, नौ आ गया। ठीक है, करंट की वैल्यू क्या हो जाएगी आपकी वी अपॉन आर इक्विवेलेंट, तो nine by nine that is one ampere. अभी वन एम्पियर कहाँ है आपका, वो यहाँ पे है, वन एम्पियर हमारे यहाँ फ्लो कर रही है। चलिए ऑप्शन देखिए, वन एम्पियर वाला कोई ऑप्शन नहीं है। पहला ऑप्शन पूछा है थ्री एम्पियर में, थ्री ओम में, थ्री ओम यहाँ पे है तो वन एम्पियर नहीं बहेगी, गलत बात है ये। थ्री ओम में फोर ओम में बात कर रहा है, तो भैया ये दोनों ऑप्शन कट गए हमारे। थ्री ओम में तो वन एम्पियर फ्लो हो रही है, हटा दो उसको। अब आइए फोर ओम में, अब कौन सा फोर ओम है वो भी क्लियर नहीं है, तो फोर ओम मेरे हिसाब से यहाँ पे है। तो यहाँ से जा रही है आपकी एक एम्पियर धारा, दो भागों में बटेगी तो ये आएगा आधा और ये फिर से आएगा आधा, फिर दो भागों में फिर बटेगी तो आधा यहाँ पे जाएगा वन बाय फोर और फिर यहाँ जाएगा वन बाय फोर। यही आंसर है आपका। मतलब कहीं ना कहीं आपके फोर ओम में जीरो पॉइंट टू फाइव या एक बटा चार, क्योंकि दो बार बटेगी ना, पहला आधा आधा हाफ हाफ, फिर आधा आधा और one by four one by four, तो आंसर जो आएगा it is one by four. एक एम्पेयर यहाँ से आया, दो भागों में बराबर क्यों बट रहा है, इसका भी आठ है, इसका भी आठ है, इस तरह से।
अगला देखिए, अगला बोल रखा है, चित्र प्रदर्शित दे रखा है परिपथ में आदर्श वोल्ट मीटर का पाठ्यांक वी वन दिया हुआ है, ठीक है, जब केवल एस वन बंद है, वोल्ट मीटर का पाठ्यांक वी टू दिया हुआ है जब एस टू बंद है और जब वी थ्री है दोनों बंद हैं, तो ये रिलेशन बताना है, ठीक है। आइए निकालते हैं। जब ये एस वन बंद है आपका तो उस कंडीशन में अगर एस वन बंद कर रखा है तो तीन और एक चार, देख लीजिए, तो हमारा विभवांतर जो आएगा वी वन की वैल्यू आएगी वो आएगी I R, आई की वैल्यू क्या होगी ई अपॉन ये आएगा आपका फोर आर, क्योंकि आप उस कंडीशन में क्या होगे R plus three R, into क्या कर दोगे आप उसके थ्री आर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आंसर था, तो थ्री बाय फोर ई पहले वाली कंडीशन में। जब आपने एस वन को खोल दिया और एस टू लगा दिया, ऐसे कर दिया आपने, तो देखिए वी टू क्या आएगा आपका, वी टू आएगा E by seven R, seven R क्यों, क्योंकि आपका सिक्स और ई आर जुड़ जाएंगे सीरीज, ठीक है, इंटू करोगे आप सिक्स आर तो यहाँ से बनेगा सिक्स बाय सेवन ई, ठीक है। चलिए लास्ट दोनों को जोड़ दिया तो वी थ्री जो आएगा आपका, दोनों को क्लब कर दिया आपने तो ये दोनों को बनेगा टू आर, है ना, सिक्स और थ्री का टू बनता है और हमारा ई बन जाएगा आपका ई अपॉन ये बनेगा टू और वन थ्री, तो three R into two R, तो ये कटेगा इससे, तो टू बाय थ्री ई। आप लिख लीजिए इस बात को, क्लियर हो जाएगी बात। जैसे इसकी वैल्यू क्या आ रही है जीरो पॉइंट सेवन फाइव, ये बन रहा है आपका ई पहला वाला, इसको निकालोगे तो सिक्सटी सेवन है ना, है ना, नाइन, जीरो पॉइंट एट कुछ आएगा, जीरो पॉइंट एट फाइव के आसपास जाएगा, ऊपर आ गया। इसको निकालोगे जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स, देख लीजिए, तो आप खुद देखिए कौन सा सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा वी टू है, फिर हमारा वी वन है और फिर वी थ्री है, V two V one V three second option. बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत शानदार क्वेश्चन है ये, इसलिए सिस्टमेटिक चलना पड़ेगा। जब हमारे पास स्विच एस वन बंद है तो हमने इसको देख लिया, एस टू बंद है तो इसको देख लिया, और दोनों बंद है तो पैरेलल कॉम्बिनेशन ले लिया। फटाफट से क्वेश्चन करने वाला है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। परिपथ में आई का वन आई टू का मान निकालना है, ये हमारा सवाल है। तो मान लो हमारे पास क्या I one का मान निकालना है, तो देखिए ये दोनों कौन से कॉम्बिनेशन में अगर आप देखें यहाँ पे, तो इन दोनों कॉम्बिनेशन कौन सा है, ये दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन में, ठीक है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में ई इक्विवेलेंट की वैल्यू जो होती है ई वन are to, तो एटी इंटू हमारा क्या बनेगा फोर्टी, दोनों बैटरियाँ उल्टी हैं तो फोर्टी इंटू क्या बनेगा फोर्टी अपॉन क्या बनेगा फोर्टी प्लस फोर्टी हो जाएगा एटी, ठीक है। फोर्टी फोर्टी कॉमन लेके काट दो उसको दो बार में, दो कट गया, तो ये बनेगा चालीस बनेगा बीस, तो बीस वोल्ट की बैटरी है। आर इक्विवेलेंट क्या बनेगा अगर आप देखें, वो बन जाएगा आपका ट्वेंटी ओम, ठीक है। अब देखिए क्या सर्किट क्या बन गया आपका, एक्चुअली सर्किट बन गया आपका इस तरह से, पूरा ऊपर वाला सर्किट ये रहा, ठीक है, और नीचे बनेगी आपकी प्रतिरोध और एक बैटरी इस तरह से, ये बन गया सर्किट। करंट ऐसे दे रखा है तो डायरेक्शन ऑफ करंट वैसे ही उल्टी है, देख लीजिए। यहाँ पे कितना बना, ये आपका बीस है, और ये कितना बना आपका बीस है, और ये कितना बना तीस है।
हमने एक्चुअली यहाँ पे किरचॉफ नहीं लगाया, हमने यहाँ लगाया क्या, जनरल फॉर्मूला, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको अगर देखें तो हमारा करंट का वैल्यू जो होगा, आई वन का वैल्यू होगा, वो होगा V by R equivalent. V कितना है ट्वेंटी और आर इक्विवेलेंट कितना है आपका ट्वेंटी प्लस थर्टी हो जाएगा फिफ्टी, तो जीरो पॉइंट फोर आएगा। नेगेटिव क्यों आएगा, डायरेक्शन ऐसे होने चाहिए, देखिए बैटरी ऐसी बनी है तो माइनस का जीरो पॉइंट फोर ये ऑप्शन आएगा। हाँ, थ्री आर से इंटू क्यों किया, अच्छा ये पूछ रहे हैं थ्री आर से इंटू क्यों किया। एक्चुअली थ्री आर से इसलिए इंटू क्यों किया क्योंकि हमारा वी होता है आई आर, वोल्टेज जो होता है एक्चुअली इसका निकालना है। सवाल को पढ़ेंगे क्लियर हो जाएगा, ये वोल्टेज का निकालना है। इसका वोल्टेज क्या होगा, इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है इंटू उसका रेसिस्टेंस, तो आई इंटू आर। मैंने पहले थ्री आर से किया, फिर सिक्स आर से किया, फिर टू आर से क्यों किया, जिसके अक्रॉस निकालना होता है उसका वोल्टेज होता है ये, तो जिसका अक्रॉस निकाला उसका उसका आर करना होता है, V is equal to I R, that's why, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पर आइए। अगला क्वेश्चन देखिए, आपसे पूछा है मीटर का पाठ्यांक देख सकते हैं आप यहाँ पे, तो यहाँ बैटरी का कॉम्बिनेशन दे रखा है आपको। तो देखिए ये बैटरी आपकी इससे कॉम्बिनेशन में है, देख सकते हैं दोनों बैटरी एक दूसरे के अपोजिट हैं, देख सकते हैं आप यहाँ फटाफट से। तो ऊपर कितना बनेगा ई इक्विवेलेंट आपका अगर देखेंगे तो ये हमारी दो वोल्ट की बैटरी है, देख लीजिए, है ना, दो वोल्ट की, और ये कितनी है आपकी एक वोल्ट की है, तो ये आ जाएगा वन, वन आ जाएगा आपका फटाफट से, देखिए वन वोल्ट आ जाएगा, देख लीजिए। और यहाँ पे आर इक्विवेलेंट की अगर बात करें कितना हो जाएगा आपका आर इक्विवेलेंट इस कंडीशन में, तो ये एक इसका और दो इसका, तो तीन ओम हो जाएगा, ठीक है। नीचे इक्विवेलेंट की बात करें कितना आ जाएगा आपका इन दोनों कंडीशन में, तो इन दोनों कंडीशन में आप देखोगे तो नीचे कितना आएगा आपका, आ, नीचे आ जाएगा आपका वोल्टेज इक्विवेलेंट आ जाएगा कितना थ्री और ये आ जाएगा आपका वन, तो ये टू वोल्ट आ जाएगा, टू वोल्ट देख सकते हैं आप, टू वोल्ट। और यहाँ आर इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा आपका इस कंडीशन में, ये थ्री ओम, ठीक है, इस प्रकार से आ जाएगा। चलिए अब यहाँ देखेंगे दोनों को हमने कंबाइन कर लिया, अब दोनों का पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाना है। अब भैया ये बैटरी जो है अगर आप समझें तो यहाँ पे बढ़िया सवाल है ये भी, इन दोनों बैटरी को ये ऐसे बनेगा और इसका उल्टा बनेगा, मतलब ई इक्विवेलेंट निकालने के लिए करना क्या पड़ेगा आपको, पैरेलल कॉम्बिनेशन लगाना पड़ेगा, वो भी उल्टे मैनर में, ठीक है। बड़ी बैटरी यहाँ पे दो की है तो दो इंटू तीन है ना, माइनस करोगे तो यहाँ बचेगा कितना आपका एक इंटू तीन, तो ये बनेगा एक इंटू तीन, डिवाइड बाय करोगे तो दोनों तीन तीन के ही हैं, अच्छा एक्चुअली यहाँ पे चार होगा, सॉरी यहाँ पे होगा चार आपका, क्योंकि ओम में जो है चार ओम होगा, देख लीजिए, ठीक है ना। तो एक इंटू चार, तो ये बनेगा आपका एक इंटू चार अपॉन बनेगा तीन प्लस चार, तो यहाँ से बनेगी आपकी टू बाय सेवन। और आर इक्विवेलेंट जो बनेगा उस पूरे पार्ट का, आपको इक्विवेलेंट की बात करें तो इन दोनों पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात कर रहा हूँ, तो क्या बन जाएगा आपका four into three upon four plus three, ये बन जाएगा आपका ट्वेल्व बाय सेवन ओम।
अब हमें निकालना है पूरे उसका करंट, तो करंट की वैल्यू जो होती है वो होती है V by R equivalent, two by seven, और आर इक्विवेलेंट टू भी पार्ट प्ले करेगा, तो ये आएगा twelve by seven plus two, ये बनेगी टू बाय सेवन अपॉन क्या होगा सेवन का फोर्टीन, ठीक है, देखो सेवन का फोर्टीन और twelve twenty six by seven, seven कटेगा तो एक बटा तेरह आंसर आएगा, one by thirteen ampere is the answer, third option. Actually क्या है इसमें देखो पूरा कॉम्बिनेशन लगा रहे हैं, तो किरचॉफ से तो बहुत ही लंबा हो जाएगा, टाइम बहुत लग जाएगा। हमने कहा इन दोनों बैटरी का सीरीज कॉम्बिनेशन लीजिए, ये बैटरी इससे उल्टी है, कल ही बात कर ली है इसका उल्टा, ये बैटरी उससे उल्टी है, कल ही बात कर ली है इससे उल्टा, इससे हमने बैटरी का कॉम्बिनेशन निकाला, फिर पैरेलल लगाया और फिर सिंप्लीफाई किया। चलिए आखिरी क्वेश्चन की बात करते हैं। ये क्वेश्चन आई थिंक इस पार्ट का है नहीं, ठीक है। अब देखिए सारे क्वेश्चन हमने यहाँ पे कर लिए हैं, इसमें एक अनाउंसमेंट है आपके लिए, वो इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। चलिए अनाउंसमेंट ये है आपके लिए कि हमारे यहाँ पे जो ऑफलाइन बैचेज हैं उन वो शुरू होने वाले हैं। उनके प्री स्टार्ट होने से पहले एक स्कॉलरशिप टेस्ट है जिसका नाम है यूनिट। वो टेस्ट अगर आप देंगे तो आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है, स्कॉलरशिप में बहुत बेनिफिट होने वाला है। तो स्कॉलरशिप मतलब क्या है, आपको काफ़ी फीस में रिबेट मिल जाएगी। ये टेस्ट कब होने वाला है, अगर आप देखें अगले सेशन की अगर बात करें तो टेस्ट होने वाला है आपका एटीन्थ मार्च, ट्वेंटी फाइव मार्च और फर्स्ट अप्रैल, ठीक है। इसको रजिस्टर करने के लिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और ये स्कैन कोड जो है, बार कोड जो है, इससे आप स्कैन करके सीधा फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्लास कौन-कौन से बच्चे ले सकते हैं इसको, एट्थ से लेकर ट्वेल्थ या ट्वेल्थ पास, जो बच्चे अगले साल की प्लानिंग कर रहे हैं, ठीक है, या अभी उनके कोई रिलेटिव्स हैं, कोई दोस्त हैं, कोई यार हैं और उनको अगर इसकी ज़रूरत है तो वो लोग इससे क्या है फॉर्म अपना फिल कर सकते हैं। तो ये एग्ज़ाम जो है इन इन डेट्स को होगा, इसमें आप रजिस्टर कर सकते हैं और आप तक जो भी इंफॉर्मेशन है वो आगे पहुंच जाएगी, ठीक है। देख लीजिए इसको। तो यहाँ पे क्या है, ये हमारा जो है नेक्स्ट ईयर के लिए जो कोर्सेज हैं उनके लिए स्कॉलरशिप एग्जाम है, अगले साल की बात। अगले क्लास देखो, अगली क्लास में क्या पढ़ेंगे हम लोग, अगली क्लास में जब हम बात करेंगे अगले पार्ट जो लास्ट पार्ट है जिसमें हम डिवाइसेस की बात करेंगे, इंस्ट्रूमेंट की बात करेंगे, पोटेंशियोमीटर है, मीटर ब्रिज है, उनके बारे में, जिस पे नीट में क्वेश्चन आता है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में।